Hello everyone, welcome to the class again. कैसे हैं आप सब लोग? ग्रेट, बढ़िया, नाइस। तो स्वागत है आपका सेकंड क्लास में। I hope आपको फर्स्ट क्लास पसंद आई होगी और आपने क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश की होगी। करी है या नहीं? देखिए, अगर करी है तो बहुत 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 अच्छी बात है, because जैसे मैंने आपको कहा है ना, थियोरी पढ़ना एक अलग बात है, पर क्वेश्चंस पर उसको अप्लाई करना वो आना बहुत बहुत ज़रूरी है हमें, ताकि हम नीट को निकाल सकें। ठीक है, तो क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है within time. Okay, time management बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, समय का ध्यान रखना ज़रूरी है। ठीक है, ताकि हम पेपर सही समय पे कंप्लीट कर पाएँ। तो हम जितने क्वेश्चन अभी करेंगे ना, हमारी उतनी ही प्रैक्टिस होगी, और जितनी प्रैक्टिस होगी उतना कम टाइम हमें एग्जाम में लगेगा। यस और नो? यस, ठीक है, तो फिर सब लोग मेरे साथ हैं? Yes, and everybody is excited for the second class. Great, nice. ठीक है, तो आप बस खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए, अच्छा सोचिए और मेहनत करते रहिए, बस यही चाहिए। ठीक है, बाकी सब अच्छा होगा, मेहनत करेंगे तो रिजल्ट ज़रूर ज़रूर मिलेगा। ओके, तो चलिए हम अपने सेकंड लेक्चर पे आते हैं। आज आज जो हम पढ़ने वाले हैं, बेसिकली हम पढ़ने वाले वापस से वही अध्याय है, that is जीव जगत। ठीक है, पर इसका ये लेक्चर सेकंड है, जिसमें हम आगे अब जीव जगत में हम आगे की तरफ बढ़ेंगे, जीवों में विविधता को देखेंगे, नामकरण पढ़ेंगे, ठीक है, नॉमेनक्लेचर, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। पर उससे पहले हम कल का जो हमने बेसिकली फर्स्ट लेक्चर जो हमने लिया है उसका हम रिकॉल करेंगे। देखिए, मैं हर हमेशा जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें प्रीवियस क्लास का रिकॉल करवाऊंगी, क्योंकि मैं हमेशा ये मानती हूँ कि रिवीजन बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है। बिना रिवीजन के आपके दिमाग में कुछ नहीं बैठता है। ठीक है ना, एक बार आपने पढ़ लिया तो ऐसा नहीं है कि आपको याद हो जाएगी वो चीज़। याद करने के लिए बार बार उसको रिवाइज करना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए मैंने आपको बोला था लास्ट क्लास में कि जो भी मैंने पढ़ाया है उसको एक बार वापस से पढ़ो। ठीक है, उसी वक्त अगर आप तीन चार घंटे में उसको वापस से पढ़ लोगे तो वो आपके दिमाग में जाके सेट हो जाएगा। ठीक है, और फिर नेक्स्ट क्लास में जैसे अपन रिवाइज किया करेंगे, रिकॉल किया करेंगे, तो देखो क्या आपको चीज़ें याद आ रही हैं। आ रही हैं तो बेस्ट है, because फिर वो आपको हमेशा याद रहेंगी। ठीक है ना, तो हमेशा रिवाइज ज़रूर किया करो, रिकॉल ज़रूर किया करो। ठीक है, तो चलिए हम सबसे पहले देख लेते हैं हमने कल क्या पढ़ा था। ठीक है, तो सबसे पहले जब हमने कल क्लास स्टार्ट की थी तो हमने देखा था जीव विज्ञान के बारे में, और जीव विज्ञान के बारे में मैंने आपको बताया था कि सभी जीवन रचना और जैव प्रक्रमों का विज्ञान जीव विज्ञान होता है, that is biology होता है। ठीक है ना, उसके बाद में हमने देखा जीवन क्या है, तो मैंने जीवन क्या है में आपको बताया था कि जीवन जो है वो क्या है, अणुओं का एक जटिल तंत्र। ठीक है, तो हमने देखा था।
सॉरी, जीवन क्या है? अणुओं का एक जटिल तंत्र है, मैंने आपको ये बताया था, ठीक है, जिसमें विभिन्न क्रियाएं होती हैं, ठीक है। और मैंने आपको ये कहा था कि एक कोशिका जो होती है वो अपने आप में एक संपूर्ण जीवन है, ठीक है। एक कोशिका अपने आप में एक संपूर्ण जीवन है क्योंकि वो अणुओं का एक जटिल तंत्र है जिसके अंदर विभिन्न क्रियाएं जैसे पोषण है, उत्सर्जन है, श्वसन है, वो सब हो रही हैं, ठीक है ना। तो ये हमने देखा था कि जीवन क्या है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या देखा था? हमने देखा था कि हम सजीवों और निर्जीवों में कैसे अंतर कर सकते हैं। अगर हमें किसी सजीव को निर्जीव से डिफ्रेंशिएट करना है तो ऐसे कौन से अभिलक्षण हैं जिनके बेसिस पे हम उनको अलग-अलग कर सकते हैं, है ना। और मैंने उसमें आपको बोला था कि एक चीज़ याद रखनी है आपको, और वो है डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स। डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने आपको क्या बताया था, hindi में क्या बोलते हैं हम इनको? हम इनको बोलते हैं सुस्पष्ट अभिलक्षण, ठीक है। तो मैंने आपको बोला था सुस्पष्ट अभिलक्षण वो होंगे जो सिर्फ सजीवों में पाए जाएंगे, उनको निर्जीवों में नहीं होना चाहिए, और सजीवों में भी उनका कोई अपवाद नहीं होना चाहिए ना, कोई एक्सेप्शन नहीं होना चाहिए, वो सभी सजीवों में मिलने चाहिए, तभी आप उनको सुस्पष्ट अभिलक्षण बोलेंगे। याद है आपको, ये मैंने कहा था। और इसके बाद हमने कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स कल पढ़े थे, जो कि जिनमें से कुछ तो सुस्पष्ट अभिलक्षण थे और एक जो था वो नहीं था, ठीक है ना। याद है आप लोगों को हमने क्या-क्या पढ़ा था? चलिए हम उसको रिकॉल कर लेते हैं, ठीक है। हमने देखा था, फर्स्ट हमने जो देखा था कोशिकीय संगठन, जिसको हम इंग्लिश में बोलेंगे सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो फर्स्ट हमने देखा था कोशिकीय संगठन, दैट इज सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन, और इसमें हमने देखा था कि कोई भी सजीव जो होता है उसमें कोशिकीय संगठन पाया जाता है, वो कोशिका का बना हुआ होता है, ठीक है ना। तो सारे ही सजीवों में आपको सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलती है। उनमें जीव द्रव्य होता है। जीव द्रव्य याद है आपको? जीव द्रव्य क्या बताया था मैंने आपको? जीव द्रव्य दैट इज प्रोटोप्लाज्म, है ना। हमने जीव द्रव्य की बात की थी, दैट इज प्रोटोप्लाज्म, और मैंने आपको बोला था कोशिका झिल्ली, केंद्र, कोशिका द्रव्य सब मिला के आपका जीव द्रव्य बना रहा है। और एक साइंटिस्ट का नाम मैंने आपको बताया था, याद है? वो साइंटिस्ट थे हक्सले।
हक्सले, जिन्होंने प्रोटोप्लाज्म को, जीव द्रव्य को फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ कहा था, दैट इज जीवन का भौतिक आधार कहा था। ठीक है, ग्रेट। तो कोशिकीय संगठन हमने देखा था कि एक सुस्पष्ट अभिलक्षण है सजीवों का, क्योंकि ये सभी सजीवों में पाया जाता है, चाहे वो एक कोशिकीय हो या बहुकोशिकीय हो या सूक्ष्मजीवी हो, कुछ भी हो, उनमें कोशिकीय संगठन होगा। तो ये एक सुस्पष्ट अभिलक्षण है, ये हमने देखा था लास्ट क्लास में। ठीक है, सेकंड पॉइंट हमने जो लास्ट क्लास में देखा था वो हमने देखी थी उपापचयी क्रियाएं। याद है आपको उपापचयी क्रियाएं, दैट इज मेटाबॉलिक एक्टिविटीज, है ना। तो हमने ये देखा था कि किसी भी जीव में होने वाली सभी रासायनिक क्रियाओं का योग उपापचयी क्रियाएं कहलाता है, दैट इज मेटाबॉलिक एक्टिविटीज कहलाता है, है ना। तो कोई भी सजीव हो, वो सेल का बना हुआ है, अभी अपन ने देखा कोशिका उसमें होगी, और उस कोशिका के अंदर विभिन्न प्रकार के रासायनिक क्रियाएं हो रही हैं, विभिन्न प्रकार के रिएक्शंस हो रहे हैं, है ना। तो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज या उपापचयी क्रियाएं जो हैं वो सभी सजीवों में पाई जाती है। अगेन, चाहे वो प्रोकैरियोट्स हो, यूकैरियोट्स हो, यूनिसेलुलर है, मल्टीसेलुलर है, प्लांट है, एनिमल है, कुछ भी है, उसमें उपापचयी क्रियाएं पाई जाएंगी। तो अगेन ये कैसा हुआ, कैसा फीचर हुआ, सुस्पष्ट अभिलक्षण हुआ, डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक हुआ। ठीक है, तो उपापचयी क्रियाएं जो हैं, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज जो है, ये भी एक तरीके की सुस्पष्ट अभिलक्षण है, क्योंकि सभी सजीवों में पाया जाता है, निर्जीवों में ये नहीं पाया जाएगा। ठीक है, और मैंने आपको ये भी बताया था कि उपापचयी क्रियाएं बेसिकली दो तरीके का होती हैं। जो रिएक्शंस हमारी बॉडी में हो रहे हैं वो बेसिकली दो तरीके के हो सकते हैं, उपचय और अपचय। ठीक है, उपचय मतलब एनाबॉलिज्म, इंग्लिश में हम इसको एनाबॉलिज्म बोलेंगे। अपचय इसको हम बोलेंगे कैटाबॉलिज्म। ठीक है, तो उपचय एनाबॉलिज्म मतलब दो छोटे मॉलिक्यूल्स मिलके कोई एक बड़ी चीज बना रहे, मतलब किसी भी चीज का बनना, निर्माणकारी प्रक्रियाएं। ठीक है, निर्माणकारी जो क्रियाएं होती हैं वो उपचय में आती हैं, निर्माणकारी। ठीक है, इसका एग्जाम्पल भी मैंने आपको दिया था, जिसमें कुछ बन रहा है वो है फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण। ठीक है ना। फिर अपचय मतलब उसमें कुछ टूट रहा है, ठीक है, कुछ ब्रेक हो रहा है, जस्ट इसका ऑपोजिट, इसमें कुछ बन रहा है, इसमें कुछ टूट रहा है। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं विघटनकारी प्रक्रियाएं।
और इसका एग्जाम्पल अपन ने देखा था श्वसन, ठीक है। तो ये हमने देखा था अबाउट उपापचयी क्रियाएं, और ये हमने देखा था कि ये सुस्पष्ट अभिलक्षण है, ठीक है। यहाँ तक सबको याद है। नेक्स्ट हमने क्या देखा था? नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो हमने देखी थी वो था चेतना, ठीक है, दैट इज कॉन्शियसनेस, ठीक है। तो चेतना या कॉन्शियसनेस जो है वो भी सभी सजीवों में पाया जाता है, ये हमने देखा था, और निर्जीवों में नहीं पाया जाएगा। चेतना मतलब अपने वातावरण में होने वाली जो भी बेसिकली उद्दीपन है, जो भी चीज़ें होती हैं, उसके प्रति हम प्रतिक्रिया शो करते हैं, ठीक है। सभी सजीव प्रतिक्रिया शो करते हैं, चाहे वो पादप हो अगेन, चाहे वो एक कोशिकीय जीव हो, ठीक है। सभी प्रतिक्रिया शो करते हैं अपने वातावरण की तरफ, और उसी को अपन चेतना बोलते हैं, कॉन्शियसनेस बोलते हैं। तो ये भी एक सुस्पष्ट अभिलक्षण है सजीवों का, ठीक है, डन। चेतना में हमने एक और चीज देखी थी जो हमें याद रखनी है, और वो है स्वचेतना। स्वचेतना मतलब स्व लगा दिया हमने इसके आगे, मतलब क्या हो गया? सेल्फ कॉन्शियसनेस, है ना, मतलब मैं का ज्ञान। यस, मतलब अपने बारे में ज्ञान होना। ये वाली जो कॉन्शियसनेस है, स्वचेतना, ठीक है, ये सिर्फ मनुष्य में पाई जाती है, मानव में पाई जाती है, उसको अपने आप का ज्ञान होता है, ठीक है। वातावरण के प्रति वेरी फास्ट रिएक्शंस हम लोग शो करते हैं, और हम अपने बारे में सोच सकते हैं कि हम अपने आप को कैसे आगे ले सकते हैं, हम फ्यूचर के बारे में सोच सकते हैं, आगे आने वाली चीज़ों के बारे में सोच सकते हैं। तो हमारे अंदर स्वचेतना है, ठीक है, मैं का ज्ञान है, अपने आप का ज्ञान है, ठीक है। तो ये चेतना जो था वो हमने थर्ड कैरेक्टरिस्टिक देखी थी, और उसके बाद हमने फोर्थ देखा था वृद्धि। वृद्धि, ग्रोथ, ठीक है। अब वृद्धि जो थी मैंने आपको बताया था, वृद्धि होती है किसी भी चीज का बढ़ना, ठीक है। अब वो जो बढ़ना है वो या तो भार में हो सकता है या फिर संख्या में हो सकता है, दोनों ही में ही किसी भी चीज में ग्रोथ हो, किसी भी चीज में वृद्धि हो, उसको वृद्धि ही बोलेंगे, ठीक है। वृद्धि हमने देखा था सभी सजीवों में पाई जाती है, ठीक है। सजीवों में हमें वृद्धि देखने को मिलती है, पर कैसी वृद्धि देखने को मिलती है सजीवों में, याद है आपको? यस, वेरी गुड। सजीवों में हमें इंट्रिंसिक ग्रोथ देखने को मिलती है। इंट्रिंसिक मतलब आंतरिक।
मतलब अंदर से ग्रोथ होती है सजीवों में। हमारे अंदर सेल्स डिवाइड करते हैं और हमारी ग्रोथ होती है ना, अंदर से ग्रोथ होती है। पर वृद्धि जो है वो निर्जीवों में भी पाई जाती है, ठीक है, निर्जीव भी वृद्धि शो करते हैं, ठीक है, पर उनके अंदर जो वृद्धि होती है वो होती है एक्सट्रिंसिक, मतलब बाह्य वृद्धि, ठीक है, मतलब बाहर से चीजें उन पे जमा होती है। जैसे मैंने आपको रेत के टीले का एग्जाम्पल दिया था ना, तो रेत ऊपर से आके जमा होती जाती है तो उसकी वृद्धि होती जाती है, ठीक है, ये आपको मिलेगा निर्जीवों में, ठीक है। तो हमने क्या देखा था कि वृद्धि जो है, आंतरिक वृद्धि तो हमें मिलती है सजीवों में, ठीक है, और एक्सट्रिंसिक दैट इज बाह्य वृद्धि हमें मिलती है निर्जीव में, ठीक है। पर वृद्धि मिल तो दोनों में रही है ना, सजीवों में भी मिल रही है और निर्जीवों में भी मिल रही है, इसीलिए वृद्धि को हम सुस्पष्ट अभिलक्षण नहीं बोल सकते, ठीक है। तो वृद्धि जो है वो सुस्पष्ट अभिलक्षण नहीं है सजीवों का, क्योंकि ये निर्जीव में भी आपको मिल रही है, पर चेतना जो है वो हमने बताया था कि सजीवों का सुस्पष्ट अभिलक्षण है, ठीक है। क्लियर सबको? तो यहाँ तक जो है हम पढ़ चुके हैं हमारी पिछली क्लास में, एंड आई होप यहाँ तक सबको सारी चीज़ क्लियर होगी, ठीक है। अब नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक पे हम आएंगे और वो है जनन, ठीक है। चलिए अब हम जनन के बारे में पढ़ेंगे। जनन दैट इज रिप्रोडक्शन, ठीक है, ठीक है। तो रिप्रोडक्शन या फिर जो जनन है, इसका मतलब क्या होता है? फर्स्ट ऑफ ऑल तो जनन मतलब आप सबको पता है कि अपने जैसी संतति को उत्पन्न करना, इसको अपन जनन बोलते हैं या रिप्रोडक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो संतति अथवा नए सदस्य बनाना ही जनन कहलाता है। और जनन क्यों इंपॉर्टेंट है? यस, क्यों इंपॉर्टेंट है जनन? रिप्रोडक्शन करना क्यों इंपॉर्टेंट है? बिकॉज निरंतरता बनाए रखने के लिए, है ना, निरंतरता बनाए रखने के लिए, इसके लिए जनन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कंटिन्यूटी बनाए रखने के लिए। अगर हम रिप्रोड्यूस नहीं करेंगे, जनन नहीं करेंगे, तो हम वहीं के वहीं विलुप्त हो जाएंगे। आज आप लोग, मैं इस दुनिया में हूँ, क्यों हैं हम लोग? क्योंकि जनन है, ठीक है, क्योंकि रिप्रोडक्शन है, ठीक है। तो निरंतरता बनाए रखने के लिए जनन करना बहुत ही ज़रूरी है, that is reproduction is a very important process, ठीक है।
अब हम आगे चलते हैं। एक कोशिकीय जीव जो होते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया है, एक कोशिकीय शैवाल दैट इज एल्गी है, ठीक है, अमीबा है, इनमें जो जनन है वो वृद्धि का पर्यायवाची है, अर्थात कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि होती है। इसका मतलब क्या है, देखिए कल मैंने आपको बताया था, जैसे अमीबा है, ठीक है, एक कोशिकीय जीव है, ठीक है, जब ये ग्रो करता है तो ये क्या होता है, ग्रोथ के बाद ये दो में डिवाइड कर जाता है, है ना, और फिर वापस ये दो ग्रो करेंगे, चार अमीबा बन जाएंगे। तो बेसिकली हो क्या रहा है, संख्या में जो वृद्धि हो रही है इस एक कोशिकीय जीव में, जो संख्या में वृद्धि हो रही है उसके ही फलस्वरूप आप देख रहे हो कि इसके नए संतति भी बन रही है, है ना। तो बेसिकली जो जनन है और जो संख्या में वृद्धि है वो एक दूसरे का पर्यायवाची ही है, है ना, क्योंकि जब ये संख्या में बढ़ता है, जब ये ग्रो करता है, जब इसकी वृद्धि होती है, ये डिवाइड कर जाता है, ठीक है, और नए इसकी संतति बन जाती है, नई ऑफस्प्रिंग्स बन जाती हैं, ठीक है। इसीलिए जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, या बैक्टीरिया भी यूनिसेलुलर हुआ, ठीक है, या यूनिसेलुलर एल्गी है, इनके केस में वृद्धि और जनन इन दोनों को हम पर्यायवाची कह सकते हैं। जनन जो है वो वृद्धि का पर्यायवाची ही होता है, क्योंकि कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि होती है, ठीक है। कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि इनके लिए जनन के फल, जनन के जैसा ही है, क्योंकि ये है ही एक सेल, ठीक है। तो ये एक कोशिकीय जीव के लिए है। तो जो जनन है, पहले अपन जनन के टाइप्स पढ़ लेते हैं कि जनन दो तरीके का होता है, ये आपने पहले भी पढ़ा हुआ होगा। तो एक होता है अलैंगिक जनन, जिसको अपन बोलते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है, और दूसरा जनन होता है जिसको अपन बोलते हैं लैंगिक जनन, दैट इज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अलैंगिक जनन, लैंगिक जनन। अब इनमें हम डिफ्रेंशिएट करते हैं और तीन चार पॉइंट्स पे हम इन पे डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। तो first of all, first point जो है वो है जनक, मतलब पेरेंट, कितने पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कितने पेरेंट की ज़रूरत है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कितने पेरेंट्स की ज़रूरत होती है। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हमेशा एक ही पेरेंट होता है, सिंगल पेरेंट इज इन्वॉल्व, ठीक है। तो जैसे अपन ने देखा था ना अभी, एक अमीबा है, वो ग्रो हुआ, डिवाइड हो गया, दो बच्चे बन गए, फिर और डिवाइड, वो दो एक एक सिंगल सिंगल डिवाइड हुआ, चार बन गए, ठीक है। तो पेरेंट सिंगल ही है, ठीक है। तो यूनिपेरेंटल कह सकते हैं आप, एक ही जनक होगा, ठीक है। लैंगिक जनन दैट इज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जनरली दो पेरेंट्स होते हैं, दैट इज एक तो होता है नर और दूसरा होता है मादा। तो एक नर होता है, एक मादा होती है, दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं। पर हम इसमें एक पेरेंट भी कभी-कभी बोल सकते हैं। कैसे कैसे मैं बोल सकती हूँ कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एक पेरेंट भी हो सकता है? मान लीजिए एक फ्लावर है, है ना, एक फूल है, दैट इज बाइसेक्सुअल फ्लावर है वो, मतलब उसमें नर जननांग भी है और मादा जननांग भी एक ही फ्लावर में प्रेजेंट है। तो वो कैसा, वो है तो एक ही पेरेंट ना, फ्लावर तो एक ही है ना, तो उसको हम एक ही पेरेंट बोलेंगे, पर उसमें दोनों जननांग उपस्थित हैं, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है। तो हम बोल सकते हैं कि ये सिंगल पेरेंट भी हो सकता है in the case of sexual reproduction. Generally तो दो होते ही है, एक नर होगा एक मादा होगी, ठीक है ना, जो कि नर नर युग्मक बनाएंगे, मादा मादा युग्मक बनाएंगे, ठीक है ना। पर in the case of flower के केस में आप देख लीजिए, है ना, अगर एक बाइसेक्सुअल फ्लावर है जिसमें नर जननांग मादा जननांग दोनों एक ही फ्लावर में है, ठीक है, तो हम उस केस में उसको सिंगल पेरेंट बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया जनक के फॉर्म में। फिर सेकंड हम किस बेस पे डिफ्रेंशिएट करते हैं? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में युग्मक का निर्माण जो है, युग्मक मतलब गैमीट्स, ठीक है ना, तो युग्मक का निर्माण एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में नहीं होता है, रिक्वायर्ड ही नहीं है, तो युग्मक निर्माण नहीं होता, गैमीट फॉर्मेशन नहीं होता है। लैंगिक जनन में गैमीट फॉर्मेशन या युग्मक का निर्माण होता है, ठीक है। थर्ड है युग्मनज का निर्माण। अब जब युग्मक का ही निर्माण नहीं हो रहा तो युग्मनज का तो निर्माण नहीं होगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है ना। युग्मनज क्या होता है? जाइगोट, है ना, तो युग्मनज का निर्माण भी नहीं होता, पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वो होगा। आई होप आपको पता है ये सब ना, कि जो नर होते हैं उनमें नर युग्मक बनते हैं, ठीक है। तो जो युग्मक होते हैं वो फ्यूज करते हैं, नर युग्मक हुआ, मादा युग्मक हुआ, ये मेल गैमीट फीमेल गैमीट्स, ये जब फ्यूज करेंगे यानी जब इनका निषेचन होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, तो क्या बनता है? युग्मनज, दैट इज जाइगोट।
है ना। तो मेल गैमीट फीमेल गैमीट का फर्टिलाइजेशन होगा, युग्मनज बनेगा, दैट इज जाइगोट बनेगा। पर ये चीज़ कहाँ होती है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में होती है। ये आपको एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन या फिर अलैंगिक जनन में देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि न तो यहाँ युग्मक निर्माण होता है, न ही यहाँ पे युग्मनज का निर्माण होता है और न ही यहाँ पे निषेचन होता है। ठीक है, यहाँ पे निषेचन भी होगा। ठीक है, युग्मक बने, निषेचन हुआ, युग्मनज का निर्माण हुआ, दैट इज जाइगोट बना, और फिर बाद में जब कोशिका विभाजन हुए उसे फिर भ्रूण का डेवलपमेंट हुआ, फिर आगे डेवलपमेंट हुआ। ठीक है, ये सब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में होता है, पर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ये चीज़ें नहीं होती। और पांचवी चीज़ क्या है कि क्योंकि इसमें एक सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एक सिंगल पेरेंट ही इन्वॉल्व है, जैसे कि अभी हमने देखा, तो क्या होगा, बिकॉज सिंगल पेरेंट है तो सारा का सारा जो भी जेनेटिक मटेरियल है, जो भी जीन्स हैं, ठीक है, वो एक सिंगल पेरेंट से ही आ रहे हैं बच्चे के अंदर। सारे कैरेक्टर्स उस सिंगल पेरेंट के एक ही जनक के आ रहे हैं। ठीक है, इस वजह से वो जो ऑफस्प्रिंग है, जो संतति है, वो अपने जनक के आइडेंटिकल होती है। ठीक है ना, मैं यहाँ नहीं लिखूंगी। तो जो संतति होगी वो अपने जनन के, जनक के आइडेंटिकल होगी, मतलब विभिन्नता नहीं होगी उसके अंदर, डिफरेंसेस नहीं होंगे। पर यहाँ पे विभिन्नता पाई जाती है, संतति में विभिन्नता पाई जाती है क्योंकि इसमें दो पेरेंट्स हैं, एक नर और एक मादा, दो पेरेंट्स हैं। ठीक है, दो अलग-अलग युग्मक मिलते हैं और फिर युग्मनज बनता है, तो दो अलग-अलग जेनेटिक मटेरियल आके फ्यूज हो रहे हैं, तो जो जीन्स आ रहे हैं संतति के अंदर वो नर के आ रहे हैं, मादा के आ रहे हैं, वहाँ पे मिक्सिंग हो रही है। ठीक है, तो इसलिए विभिन्नताएं पाई जाती हैं in the case of sexual reproduction. ठीक है, तो यहाँ पे जो संतति होगी वो बिल्कुल आइडेंटिकल नहीं होगी किसी भी पेरेंट के, न नर के न मादा के। ठीक है, उसमें विभिन्नता पाई जाएगी। ओके, तो ये कुछ डिफरेंसेस हमने देखे अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन के बीच में, दैट इज एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बीच में। वापस से हम रिपीट करते हैं। तो सबसे पहले एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो पेरेंट्स होते हैं जनरली, एक नर और एक मादा, या फिर एक हो सकता है इन द केस ऑफ, जैसे मैंने आपको बताया फ्लावर, बाइसेक्सुअल फ्लावर है तो ठीक है। फिर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में युग्मक निर्माण होता है, निषेचन होता है, युग्मनज का निर्माण होता है, सॉरी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ये चीज़ें नहीं होती हैं, है ना। युग्मक निर्माण नहीं होता है, निषेचन नहीं होता है, युग्मनज का निर्माण नहीं होता है। But sexual reproduction that is लैंगिक जनन में युग्मक का निर्माण होता है, युग्मनज का निर्माण होता है और निषेचन भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट पॉइंट हमने देखा कि क्योंकि जो संतति है वो एक ही पेरेंट से उसको सारा जीन्स मिल रहे हैं, सारा जेनेटिक मटेरियल मिल रहा है, इस वजह से वो आइडेंटिकल होती है अपने जनक के, ठीक है। Whereas in the case of sexual reproduction, क्योंकि दो पेरेंट्स इन्वॉल्व हैं, ठीक है, तो दोनों का जेनेटिक मटेरियल आता है, मिक्सिंग होती है, इसलिए जो संतति है उसमें विभिन्नता पाई जाती है, वो आइडेंटिकल नहीं होती है अपने पेरेंट्स के, ठीक है ना। तो ये सेक्सुअल और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की हमने बात की। यस, अभी अपन डिफरेंट टाइप्स, मतलब डिफरेंट मेथड्स बेसिकली हम बोल सकते हैं, different methods of asexual reproduction हम देख लेते हैं। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो अलग-अलग मेथड्स से करते हैं अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स, और ये आपने 10th स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ है अगर आपको याद हो तो। अभी आप सिर्फ नाम याद कर लीजिए, आगे हम डिटेल में इसको बाद में पढ़ेंगे। तो अलैंगिक बीजाणुओं के द्वारा, दैट इज एसेक्सुअल स्पोर्स के द्वारा ये पाया जाता है एल्गी और फंगस में, ठीक है। मुकुलन, ये है बडिंग, ठीक है, बडिंग के द्वारा ये पाया जाएगा ईस्ट एवं हाइड्रा में। ये एग्जाम्पल्स ना इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम्पल्स आपको याद होने चाहिए, ठीक है। ये पूछे जाते हैं कई बार एग्जाम्स में, तो आपको ये एग्जाम्पल्स याद होने चाहिए। विखंडन या फ्रेगमेंटेशन के द्वारा ये पाया जाता है फंगस में। तंतुवत शैवाल मतलब फिलामेंटस एल्गी, जैसे कि स्पायरोगायरा, आप इसका एग्जाम्पल ले सकते हैं, ठीक है ना। तथा मॉस पादपों के जो प्रोटीनेमा स्टेज होती है उसमें फ्रेगमेंटेशन पाया जाता है, ठीक है। फिर सत्य पुनरुद्भवन, that is true regeneration. Regeneration मतलब क्या होता है, वापस किसी चीज का बनना, है ना। तो प्लेनेरिया जो है, प्लेनेरिया एक फ्लैट वर्म है, ठीक है, फ्लैट वर्म है, ठीक है। इसमें ये क्वालिटी पाई जाती है ट्रू रीजनरेशन। इसमें जब ये, जब इसकी बॉडी जो है, जैसे ये प्लेनेरिया है, जब इसकी बॉडी अगर कट जाती है अलग-अलग पार्ट्स में, तो हर पार्ट एक नया ऑर्गेनिज्म में डेवलप हो सकता है, एक नए जीव में डेवलप हो सकता है। इसी को अपन बोलते हैं ट्रू रीजनरेशन। जब विखंडित जीव अपने शरीर के लुप्त अंग को पुनः प्राप्त कर लेता है तथा इस प्रकार नया जीव बन जाता है, ठीक है, इसे ही हम ट्रू रीजनरेशन बोलते हैं। और ये प्लेनेरिया में देखने को मिलता है, जो कि एक फ्लैट वर्म है।
सॉरी, तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के मेथड्स हमने यहाँ पे देखे, एसेक्सुअल स्पोर्ट्स के थ्रू, बडिंग के थ्रू, फ्रेगमेंटेशन के थ्रू, ट्रू रीजनरेशन के थ्रू। ओके, और अभी मैंने आपको बताया था सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन दैट इज मियोसिस होता है, ठीक है, जिससे मियोसिस, आपने अगर कोशिका विभाजन पढ़ा है तो आपने पढ़ा होगा कि ये माइटोसिस और मियोसिस दो तरीके का हो सकता है। तो जो अर्धसूत्री विभाजन है दैट इज मियोसिस के थ्रू, इसमें गैमीट्स बनते हैं, युग्मक बनते हैं, फिर उन युग्मकों का निषेचन होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है, उससे युग्मनज बनते हैं दैट इज जाइगोट बनता है, ठीक है, और फिर संतति उत्पादन होता है। इसे हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोलते हैं, ठीक है। क्लियर? एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपको क्लियर हुआ? ग्रेट। अब जनन जो है, ये रिप्रोडक्शन के बारे में हमने इतना सारा पढ़ा, ठीक है, पर जनन जो है वो सजीवों में पाया जाता है, बिल्कुल सही बात है, और निर्जीवों में नहीं पाया जाता है। ऑब्वियसली ये पेन अपनी संतति उत्पन्न नहीं कर सकता, ठीक है ना। ऐसा अगर होता कि निर्जीव संतति उत्पन्न कर पाते तो कितना अच्छा होता ना, कि अगर एक कार मेरी बाहर खड़ी होती तो दूसरी कार पैदा हो जाती कल, यस, तो दो हो जाती मेरे पास, पर ऐसा होता नहीं है ना। तो निर्जीव अपनी संतति उत्पन्न नहीं कर सकता, पर सजीव कर सकते हैं, और सजीवों में ये गुण पाया जाता है। पर सजीवों में कुछ अपवाद हैं, ठीक है, कुछ अपवाद देखने को मिलते हैं, कुछ एक्सेप्शंस देखने को मिलते हैं जो जनन नहीं शो करते, ठीक है ना। अब ये बात आती है कि ये ऐसे कौन से जीव हैं जो जनन शो नहीं करते, ऐसे कौन से सजीव हैं। तो एक एग्जाम्पल है जैसे खच्चर, ठीक है। खच्चर आपको पता है क्या होता है? म्यूल जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं। इसमें बेसिकली ये हॉर्स और डोंकी इनको क्रॉस करके बनाया जाता है ना, घोड़ा और गधा इसको क्रॉस करके खच्चर बनाया जाता है। जो खच्चर होता है वो जनरली बंध्य होता है, दैट इज स्टेराइल होता है। ये जो है रिप्रोड्यूस नहीं कर सकता, जनन नहीं कर सकता, ठीक है। ऐसे ही बंध्य कामगार मधुमक्खी, अब मधुमक्खियां ना बड़े इंटरेस्टिंग जीव होती हैं, ठीक है। इनकी जो कॉलोनी होती है ना उसमें तीन तरीके की मधुमक्खियां होती हैं, आप लोग ने पढ़ा होगा ये भी नाइन्थ स्टैंडर्ड में, है ना। तो तीन तरीके की मधुमक्खियां होती है, एक है रानी मधुमक्खी, ठीक है, एक होते हैं ड्रोन्स, ठीक है, और एक होती है ये कामगार मधुमक्खी, या फिर हम इनको श्रमिक भी बोलते हैं, वर्कर बीज जिसको हम बोलते हैं। अब रानी मक्खी का तो एक ही काम होता है, अंडे देना, ठीक है ना। ड्रोन्स हैं मेल्स, तो रानी क्या है, एक फीमेल है, ठीक है, और ये एग्स ले करती है। ड्रोन्स क्या होते हैं, ये मेल्स होते हैं, ठीक है, और इनका काम है रानी के हेल्प करना इन लेइंग दी एग्स। ठीक है, कामगार मधुमक्खियां, ये भी फीमेल्स हैं पर ये बंध्य होती हैं, ये जनन नहीं कर सकती। कामगार, इनका नाम से ही आपको पता चल रहा है, वर्कर है, सिर्फ काम करती हैं। दैट इज छत्ते का क्लीन करना, बच्चों की देखभाल करना, नेक्टर इकट्ठा करना, हनी बनाना, ये सारा काम आपकी कामगार मधुमक्खियां करेंगी। ठीक है, पर ये बंध्य होती हैं। ऐसे ही अनुर्वर मानव युगल, that is infertile human couples. ठीक है, तो कुछ ऐसे होते हैं ना, आपने देखा भी होगा कि कुछ कपल्स होते हैं जो जिनके बच्चे नहीं हो पाते, है ना, जो जनन नहीं कर पाते, रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते, तो ये भी हो सकते हैं। वन सेकेंड, ये थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा होगा आपको तो मैं वापस लिख देती हूँ, दैट इज इनफर्टाइल। ठीक है, तो ये लोग भी जो हैं ये जनन नहीं कर पा रहे, पर इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि ये लोग सजीव नहीं है, ये भी तो सजीव ही है। खच्चर भी सजीव है, मधुमक्खी जो कामगार मधुमक्खी है वो भी सजीव है, अनुर्वर मानव युगल भी सजीव हैं, पर वो जनन नहीं कर पा रहे हैं, है ना। इसका मतलब ये नहीं है कि वो निर्जीव है। ठीक है, तो बेसिक बात ये है कि जनन जो है वो सजीवों में पाया तो जाता है, ठीक है, पर इसके कुछ अपवाद हमें देखने को मिलते हैं, एक्सेप्शंस देखने को मिलते हैं जो कि जनन शो नहीं करते। और मैंने इसीलिए आपको स्टार्टिंग में बोला था कि अगर कोई चीज़, कोई भी कैरेक्टरिस्टिक को हमें सुस्पष्ट अभिलक्षण बोलना है तो उसका कोई एक्सेप्शन नहीं होना चाहिए, अपवाद नहीं होना चाहिए सजीवों में। पर यहाँ हमें जनन का अपवाद देखने को मिल रहा है। ठीक है, कुछ सजीवों में जनन नहीं मिलता है, नहीं पाया जाता है, तो इसीलिए हम जनन को सुस्पष्ट अभिलक्षण नहीं बोल सकते। समझ में आया आपको? सुस्पष्ट अभिलक्षण हम क्यों नहीं बोल सकते हैं इसको? क्योंकि ये कुछ सजीवों में नहीं पाया जाएगा, जनन जो है कुछ सजीव नहीं कर पाते हैं, इस वजह से हम इसको सुस्पष्ट अभिलक्षण नहीं बोलेंगे। Got it everyone? Great. तो अभी हमने जनन के बारे में भी पढ़ दिया है। तो हमने पांच कैरेक्टर्स टोटल पढ़े, कोशिकीय संगठन, ठीक है, उपापचयी क्रियाएं और चेतना, ये तीनों तो सुस्पष्ट अभिलक्षण थे। वृद्धि और जनन, ये दोनों सुस्पष्ट अभिलक्षण नहीं है। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं।
और एक क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन के लिए तैयार सब? मैंने आपको बोला है कि क्वेश्चन को आंसर करने की कोशिश करना है, ये नहीं कि मैम ने बस आंसर बता दिया और हमने सुन लिया, फिर आपके ब्रेन ने क्या काम किया, कुछ काम नहीं किया, ठीक है ना। तो आप आंसर करने की कोशिश करो, सोचो इसका आंसर क्या होगा। निम्न कथनों को पढ़े और सही विकल्प चुने। कथन एक है, प्रजनन को सजीवों का परिभाषित गुण नहीं माना जा सकता है, ठीक है। कथन टू है, कई सजीव प्रजनन नहीं करते हैं, जैसे खच्चर, श्रमिक मधुमक्खी, अनुर्वर मानव युग्म आदि, ठीक है। बताइए, देखिए फर्स्ट स्टेटमेंट हम देखते हैं, प्रजनन को सजीवों का परिभाषित गुण नहीं माना जा सकता। वो मैंने अभी अभी आपको बताया था कि हम नहीं मान सकते क्योंकि इसके कुछ अपवाद हैं, ठीक है। तो ये सही स्टेटमेंट है। और दूसरे स्टेटमेंट में इन्होंने अपवाद ही लिखे हुए हैं, है ना। तो कई सजीव प्रजनन नहीं करते हैं, जैसे खच्चर, श्रमिक मधुमक्खी और अनुर्वर मानव युगल, ठीक है। तो बेसिकली ये दोनों ही स्टेटमेंट्स सही हैं, कथन एक व दो दोनों ही सही हैं इस केस में। गॉट इट एवरीवन? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और आज अब हम आते हैं अपने सेकेंड सब टॉपिक में, दैट इज जीव जगत में विविधता, ठीक है। दैट इज जैव विविधता जिसको अपन बोलते हैं, या हम इंग्लिश में जिसको बोलेंगे बायोडाइवर्सिटी, ठीक है। जैव विविधता या बायोडाइवर्सिटी मतलब हमारे पृथ्वी पर ना इतने तरीके के जीव पाए जाते हैं, इतने प्रकार के, इतनी संख्या में, और उसी को हम बायोडाइवर्सिटी या जैव विविधता बोलते हैं। जैसे ही आप घर से बाहर निकलते हो आपको इतनी तरीके के एनिमल्स जैसे कुत्ता है, गाय है, बिल्ली है, ठीक है, ये सब दिखाई देते हैं, अलग अलग तरीके की बर्ड्स दिखाई देती हैं, प्लांट्स दिखाई देते हैं, है ना। तो कितने तरीके के जीव हमारी पृथ्वी पर हैं और यही सब मिलके हमारी बायोडाइवर्सिटी या जैविक विविधता बनाते हैं। तो लगभग देखा जाए तो पृथ्वी पर 1.7 से 1.8 मिलियन तक, ठीक है, ये लगभग है, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली, ठीक है, 1.7 से 1.8 मिलियन जीव जंतु पाए जाते हैं, ठीक है। जिसमें से हम अगर जंतु देखें, सिर्फ एनिमल्स की बात करूं मैं, तो वो है 1.25 मिलियन, ठीक है। और इन जंतुओं में से भी अगर हम सिर्फ इंसेक्ट्स की बात करें, कीटों की बात करें, तो वो है 1.025 मिलियन। तो आप सोचिए इंसेक्ट्स कितना बड़े ग्रुप बनाते हैं ना, कितनी वैरायटी ऑफ इंसेक्ट्स, कीट हमारी दुनिया में है, ठीक है। और 0.5 मिलियन पादपों की पादप पाए जाते हैं, टाइप्स ऑफ पादप ना, वेराइटीज, ठीक है। तो 0.5 मिलियन पादप पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये आपने देखा। और इसके साथ साथ हर वर्ष करीबन करीबन आप कह सकते हैं पंद्रह हजार नई जातियां हम लोग डिस्कवर भी कर रहे हैं, ठीक है, नई जातियों की खोज होती है, ठीक है। तो इतनी वैरायटी हमारी पृथ्वी पे देखने को मिलती है। अगर हम इन सबको पढ़ना चाहें, ठीक है, तो हम कैसे इनके अध्ययन को इजी बना सकते हैं, क्योंकि एक एक को पढ़ना तो बहुत मुश्किल काम है, इतनी वैरायटी है ना, इतने टाइप्स हैं, तो हम कैसे इसको इजी बना सकते हैं? इजी बनाने का एक तरीका है कि इनको उनकी समानताओं और विभिन्नताओं के आधार पर हम समूहों में बांट दें, ग्रुप्स में बांट दें, ठीक है। इससे हमारा वर्क इजी हो जाएगा, ठीक है। और उसी को हम बोलते हैं वर्गीकरण। वर्गीकरण दैट इज क्लासिफिकेशन, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप कोई मॉल जाते हैं, तो मॉल में हम कुछ शॉपिंग करने गए हैं, तो आपने देखा होगा कि ये लोग क्या करते हैं, ग्रॉसरी के आइटम्स एक जगह रख देते हैं, जैसे आपके खाने पीने का सामान एक जगह मिलेगा आपको, स्टेशनरी का सामान एक जगह मिलेगा, टॉयज़ एक जगह मिलेंगे, है ना, आपके जो बाथरूम से रिलेटेड सामान है वो एक जगह मिलेगा। तो इससे क्या होता है, इजी हो जाता है, है ना। ग्रुपिंग होने से क्या होता है, इजी हो जाता है चीज़ों को ढूंढना, चीज़ों को खरीदना, है ना, हमें सिलेक्ट करना। तो यही काम हम ग्रुपिंग में करते हैं, दैट इज़ वर्गीकरण या क्लासिफिकेशन में करते हैं। समानताओं और विभिन्नताओं के आधार पर जीवों को समूहों में बांट दिया जाता है ताकि उनका अध्ययन इजी हो सके। इसी को अपन वर्गीकरण या क्लासिफिकेशन कहेंगे। क्लासिफिकेशन कितने तरीके की होती है, कैसे की जाती है, ये सब हम पढ़ेंगे, पर उससे पहले मैं आपको दो टर्म समझाना चाहती हूँ। और फर्स्ट है उसमें टेक्सोनॉमी, दैट इज वर्गिकी, ठीक है। टेक्सोनॉमी से रिलेटेड एक चीज आपको ये याद रखनी है कि टेक्सोनॉमी वर्ड किसने दिया था। ये दिया था एपीडी कैंडोल ने। एपीडी कैंडोल, इन साइंटिस्ट का नाम आपको ज़रूर याद रखना है बिकॉज ये आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो एपीडी कैंडोल ने ये शब्द दिया था हमें टेक्सोनॉमी, और इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी थी और उस बुक का नाम है थियरीज एलिमेंटायर डी ला बोटैनिक, ठीक है, या फिर थियरी ऑफ एलिमेंट्री बॉटनी, ठीक है। फिर ये तो इन्होंने शब्द दिया था, टेक्सोनॉमी शब्द एपीडी कैंडोल ने दिया था, पर अगर आपसे कोई पूछे कि टेक्सोनॉमी के जनक कौन है, है ना, फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कौन है।
तो वो है लिनियस। ठीक है, फादर ऑफ टेक्सोनॉमी है लिनियस। और अगर हम फादर ऑफ इंडियन टेक्सोनॉमी की बात करें तो वो है सेंटिपाओ। ठीक है, तो फादर ऑफ टेक्सोनॉमी हो गए आपके Linnaeus, father of Indian taxonomy हो गए सेंटिपाओ। ये कुछ कुछ नाम आप याद रखिए, कभी भी कुछ भी नीट में पूछा जा सकता है तो आपको आना चाहिए। ठीक है, अब टेक्सोनॉमी होता क्या है? टेक्सोनॉमी जीव विज्ञान की वह शाखा है जो जीवों की पहचान, नामकरण तथा वर्गीकरण से संबंधित है। ठीक है ना, तो बेसिकली टेक्सोनॉमी जो है इसमें वो रूल्स एंड रेगुलेशंस हम इंक्लूड करते हैं जो किसी भी जीव के वर्गीकरण में हेल्प करते हैं। जैसे मान लीजिए जो भी नियम, जो भी प्रक्रिया हम फॉलो करते हैं किसी भी जीव को वर्गीकृत करने के लिए, वो टेक्सोनॉमी के अंदर आता है। समझ में आया आपको? जो भी नियम, प्रक्रिया, रूल्स, रेगुलेशंस हम जो भी फॉलो कर रहे हैं किसी भी जीव को क्लासिफाई करने के लिए या वर्गीकृत करने के लिए, वो टेक्सोनॉमी के अंदर आता है। ठीक है, समझ में आया आपको? तो दैट इज फादर, ये हमने टेक्सोनॉमी के बारे में पढ़ा। अब टेक्सोनॉमी जो है इसमें चार स्टेप्स हैं। ठीक है, अब मैंने आपको क्या बताया, ये वो प्रक्रिया है जिसके थ्रू हम लोग क्या करते हैं, किसी भी जीव को वर्गीकृत करते हैं। तो इसमें जो प्रक्रिया है, जो प्रोसेस है, उसमें चार स्टेप्स आपको देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, फर्स्ट स्टेप क्या है? कैरेक्टराइजेशन, दैट इज विशेषीकरण। कैरेक्टराइजेशन मतलब किसी भी, जैसे मान लीजिए मुझे कोई नया जीव देखा मैंने या ना कोई मुझे नया प्लांट मिला, तो उसके लक्षणों को छांटना है ना, उसके कैरेक्टर्स को मैं देखूंगी कि क्या लक्षण है। मान लीजिए मुझे कोई जानवर मिला तो मैंने देखा उसके दो कान हैं, एक नाक है, एक टेल है, ठीक है, और दो चार पैर हैं, है ना। तो ये कैरेक्टर्स को छांटना। या मुझे कोई प्लांट मिला तो मैं उसमें देखूंगी कि उसके फ्लावर्स कैसे हैं, उसकी लीव्स कैसी हैं, जड़ कैसी है, तना कैसा है, ठीक है ना। तो that is characterization, that is लक्षणों को छांटना, विशेषीकरण।
ठीक है, तो विशेषीकरण, कैरेक्टराइजेशन, दैट इज लक्षणों को छांटना। फिर हम क्या करेंगे, आइडेंटिफिकेशन, दैट इज पहचान। ठीक है, जो पहले से ही उपस्थित जीव हैं, जो पहले से ही जीव हैं हमारे संसार में, उनसे किससे वो ज़्यादा से ज़्यादा मैच करता है, हम उसको आइडेंटिफाई करेंगे। ठीक है, हमने उनके लक्षण छांट लिए, अब उसके लक्षण कौन से जीव से मिलते हैं जो पहले से ही उपस्थित है, ठीक है, उसका आइडेंटिफिकेशन करेंगे, उसकी पहचान करेंगे। ठीक है, समझ में आया आपको? मतलब मुझे एक नया जीव मिला, मैंने ये पहचान करने की कोशिश की कि उसके जो कैरेक्टर्स हैं वो पहले से ही उपस्थित जो जीव हैं पृथ्वी पे, उनमें से किसमें से सबसे ज़्यादा मैच हो रहे हैं, किससे मिल रहे हैं। समझ में आया? ओके, फिर नॉमेनक्लेचर, दैट इज नामकरण, मतलब फिर मैंने उसको एक वैज्ञानिक नाम दिया। ठीक है, वैज्ञानिक नाम देना। ठीक है, और फिर हमने उसका वर्गीकरण किया, दैट इज क्लासिफिकेशन किया, मतलब किसी समूह में उसको ग्रुप किया। ठीक है, समानताओं और विभिन्नताओं के आधार पर हमने उनको समूहों में बांटा। ठीक है, तो दैट इज टेक्सोनॉमी के डिफरेंट जो स्टेप्स हम फॉलो कर रहे हैं किसी भी जीव को वर्गीकृत करने के लिए, ये वो स्टेप्स हैं। फर्स्ट इज विशेषीकरण, सेकंड इज पहचान, थर्ड नामकरण और फोर्थ वर्गीकरण। दैट इज सबसे पहले तो मुझे कोई जीव मिला तो मैंने उसके लक्षणों को देखा कि उसमें क्या-क्या कैरेक्टर्स हैं, फिर मैंने उसको पहचान की कि वो किससे मैच कर रहा है, फिर मैंने उसको एक नाम दिया, वैज्ञानिक नाम दिया, और फिर मैंने उसे ग्रुप में बांट दिया डिपेंडिंग अपॉन वो किससे ज़्यादा सिमिलैरिटी है, किससे डिफरेंट है, तो फिर उस हिसाब से मैंने उसको किसी एक पर्टिकुलर ग्रुप में क्लासिफाई करा। ठीक है, तो ये स्टेप्स फॉलो किए जाते हैं, ये टेक्सोनॉमी के स्टेप्स हैं। ठीक है, ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं। ये तो था टेक्सोनॉमी के बारे में। ठीक है, आई होप आपको समझ में आया होगा। वापस से हम रिपीट करते हैं, टेक्सोनॉमी में क्या होता है, जो भी प्रक्रिया, जो भी नियम, प्रोसेसेस हम फॉलो करते हैं किसी भी जीव को वर्गीकृत करने के लिए, ठीक है, वो टेक्सोनॉमी में आता है। और प्रक्रिया में क्या है, चार स्टेप्स आपको दिख रहे हैं, विशेषीकरण, पहचान, नामकरण और वर्गीकरण। ठीक है, नेक्स्ट जो एक और टर्म मैं आपको बताना चाहती हूँ, उससे पहले चलिए एक क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन हम पहले कर लेते हैं। डैश विज्ञान की एक शाखा है जो जीवों को पहचानने, नामकरण और वर्गीकरण से संबंधित है। अभी अभी हमने ये पढ़ा है, तो आपको इसका आंसर बहुत अच्छे से आना चाहिए। एंड ऑब्वियसली इसका आंसर होगा वर्गिकी, दैट इज टेक्सोनॉमी।
ठीक है, तो वर्गिकी या फिर टेक्सोनॉमी विज्ञान की वो शाखा है जिसमें हम जीवों को आइडेंटिफाई करते हैं, उनको नाम देते हैं, उनको क्लासिफाई करते हैं। ठीक है, आकारिकी क्या होता है? ये होता है मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी मतलब किसी भी जीव के जब आप एक्सटर्नल कैरेक्टर्स पढ़ते हो, दैट इज मॉर्फोलॉजी। एक्सटर्नली मतलब बाहर से वो कैसे दिख रहा है, ठीक है ना। शरीर रचना मतलब एनाटॉमी, मतलब अंदर से हम स्टडी करें किसी की, ठीक है, उसकी संरचना कैसी है, उसमें कौन से ऑर्गन्स, ये सब, ठीक है, दैट इज एनाटॉमी। और पारिस्थितिकी हो जाता है आपका इकोलॉजी, ठीक है, किसी भी जीव के उसके एनवायरनमेंट से कैसे इंटरेक्शन है, वातावरण से कैसे उसके इंटरेक्शंस हैं, ये सब इकोलॉजी में पढ़ा जाता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें अलग है, पर टेक्सोनॉमी इसका आंसर है आपका, जो कि जिसमें हम जीवों को पहचानने, नामकरण और वर्गीकरण करते हैं। ठीक है, ग्रेट। अब एक और क्वेश्चन है, वर्गीकरण का पहला चरण है जीव का वर्णन, दैट इज जीव का डिस्क्रिप्शन। ठीक है, डिस्क्रिप्शन, जीव को पहचानना, आइडेंटिफाई करना, उसको नॉमेनक्लेचर और फिर जीव को क्लासिफाई करना। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं कि वो किससे, किस जीव से सबसे ज़्यादा मेल खा रहा है, जो पहले से प्रेजेंट है उनसे किस में से, क्या कौन से जीव से वो सबसे ज़्यादा करीब है। ठीक है, आइडेंटिफिकेशन। तो आइडेंटिफाई करना, जीव को पहचानना, ये पहला चरण है वर्गिकी का। ठीक है, ग्रेट। अब हम आते हैं दूसरी टर्म जो मैं आपको बताना चाहती हूँ, वो है सिस्टमैटिक्स। फर्स्ट था टेक्सोनॉमी, सेकंड है सिस्टमैटिक्स। ठीक है, सिस्टमैटिक्स जो है ये भी बिल्कुल टेक्सोनॉमी की तरह ही है। ठीक है ना, जो सारी प्रक्रियाएं टेक्सोनॉमी में होते हैं, जो सारे प्रक्रम टेक्सोनॉमी में होते हैं, दैट इज आइडेंटिफिकेशन, ठीक है, नॉमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन, ये सब सिस्टमैटिक्स में भी होगा। पर बस एक डिफरेंस होता है कि सिस्टमैटिक्स में हम उद्विकास जो होता है इसका ध्यान रखते हैं वर्गीकृत करते वक्त। ठीक है, वर्गीकरण करते वक्त हम उद्विकासीय संबंधों का ध्यान रखते हैं। ठीक है, समझ में आया आपको? तो बिल्कुल टेक्सोनॉमी जैसा है, इसमें भी वही सारे स्टेप्स होंगे जो हमने देखा था कि फर्स्ट हमने देखा कैरेक्टराइजेशन, याद है ना आपको?
विशेषीकरण, ठीक है। फिर हमने देखा आइडेंटिफिकेशन, कि हम उसकी पहचान करेंगे, मैं hindi में लिख देती हूँ, ठीक है। फिर थर्ड हमने देखा नामकरण करेंगे, नॉमेनक्लेचर, और फिर हम उसका वर्गीकरण करेंगे, ठीक है। ठीक है, यही सारे स्टेप्स सिस्टमैटिक्स में भी होंगे, पर डिफरेंस क्या है, हम जीवों के उद्विकासीय संबंध का ध्यान रखेंगे, उनकी एवोल्यूशन क्या, ठीक है, उद्विकास का हम इसमें ध्यान रखते हैं वर्गीकृत करते वक्त, ठीक है। सिस्टमैटिक्स पद जो है वो लेनियस ने ही दिया है। सिस्टमैटिक शब्द जो है वो लैटिन शब्द सिस्टमा से उत्पन्न हुआ है, ठीक है। ये एक लैटिन टर्म है सिस्टमा, और सिस्टम मतलब आप समझते हो ना, सिस्टम, सिस्टम मतलब व्यवस्था, कोई भी व्यवस्था। तो सिस्टमा यहाँ पे जो है इसका मतलब है जीवों की नियमित व्यवस्था, ठीक है। एक नियमित व्यवस्था, एक पर्टिकुलर, अ, व्यवस्था, पर्टिकुलर सिस्टम में उनको अरेंज करना, दैट इज सिस्टमैटिक्स, ठीक है। तो सिस्टमैटिक्स जो पद है वो लिनियस ने दिया है। टेक्सोनॉमी नाम किसने दिया था? एपीडी कैंडोल ने, हमेशा याद रखिए। और सिस्टमैटिक्स पद लिनियस ने दिया है। सिस्टमैटिक्स सिस्टमा से आया है और सिस्टमा का मतलब है जीवों की नियमित व्यवस्था। समझ में आया आपको? और आपको ये याद रखना है कि इसमें उद्विकासीय संबंध का ध्यान रखते हैं, जीवों में जो भी उद्विकासीय एवोल्यूशनरी रिलेशन है उनके बीच में, उसका हम ध्यान रखते हैं, ठीक है। लीनियस ने अपने पब्लिकेशन का शीर्षक सिस्टमे नेचुरे रखा था। सिस्टमा नेचुरे के एक बुक है जिसके बारे में अभी हम आगे भी पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम, अब हम आते हैं नामकरण, दैट इज नॉमेनक्लेचर पे, ठीक है। नामकरण करना, नॉमेनक्लेचर या फिर आप नाम पद्धति बोल सकते हो, ठीक है। देखिए कोई भी जीव होता है ना, उसका वैज्ञानिक नाम रखा जाता है। तो किसी भी जीव का वैज्ञानिक नाम रखना ही आप बोल सकते हो नॉमेनक्लेचर है। वैज्ञानिक नाम, साइंटिफिक नेम, ठीक है। सो किसी भी जीव का वैज्ञानिक नाम रखना नॉमेनक्लेचर है। अब वैज्ञानिक नाम रखना ज़रूरी क्यों है भाई? हम लोकल नाम से क्यों नहीं काम चला लेते? इतने हार्ड मुश्किल नाम रखने की ज़रूरत क्या है, ठीक है ना। देखिए लोकल नाम या जो स्थानीय नाम होता है वो एक पर्टिकुलर प्लेस पर चलते हैं, है ना। जैसे मान लीजिए अपन एग्जाम्पल लेते हैं, कुत्ता है, ठीक है। तो कुत्ता कहीं पे हम उसको कुत्ता बोलते हैं, कहीं पे हम उसको डॉग बोलते हैं, कहीं पे हम उसको कुकुर बोलते हैं, ठीक है। ऐसे ही आप रोज़ की बात करो तो अगर कोई कोई जो इंग्लिश में बोल रहा है वो उसको रोज़ बोलेगा, हमारे यहाँ के लोग उसको गुलाब बोलेंगे, ठीक है ना। या फिर एक पेड़ है जिसको हम बोलते हैं कैलोट्रोपिस, ठीक है। कैलोट्रोपिस जो है इसका साइंटिफिक नेम है, पर अगर हम इसके लोकल नाम देखें तो बहुत सारे हैं, जैसे आंकड़ा, दुधी, मदार, ठीक है, ये सारे इसके ही नाम हैं। तो क्योंकि इसके लोकल नाम इतने सारे हैं, तो मान लीजिए दो लोग हैं, अलग-अलग जगह से आए हैं, एक आंकड़ा के बारे में बात कर रहा है, एक दुधी के बारे में बात कर रहा है, पर इन दोनों को ये नहीं पता चल रहा कि एक्चुअली वो एक ही पेड़ के बारे में बात कर रहे हैं, है ना। तो कंफ्यूजन, कंफ्यूजन है बिकॉज अलग-अलग स्थान पर एक ही चीज़ के अलग-अलग नाम हो सकते हैं, ठीक है। तो वो कंफ्यूजन क्रिएट करता है। इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए वैज्ञानिक नाम रखा जाता है, ताकि हर एक जीव का एक ही वैज्ञानिक नाम हो और वो यूनिवर्सल हो, मतलब पूरी दुनिया में वो नाम को जाना जाए, उस नाम से उसी जीव को जाना जाए, ठीक है। वो नाम जो है वो पूरी दुनिया में एक जैसा ही होगा, ठीक है। That is importance of writing basically scientific नाम, ठीक है। तो साइंटिफिक नाम या वैज्ञानिक नाम हम इसलिए रखते हैं, क्यों रखा जाता है? ताकि वो सारे संसार में एक ही होगा, ठीक है। तो हमें जीवों को पहचानने में आसानी होगी, ठीक है ना, कंफ्यूजन नहीं होगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो क्या होता है, जो लोकल नाम है, स्थानीय नाम है, उनसे जो लोकल या फिर स्थानीय नाम होते हैं वो क्या है, हर जगह पे अलग-अलग होते हैं, इस वजह से इनसे कंफ्यूजन होता है, इसलिए हमें वैज्ञानिक नाम की ज़रूरत होती है। और दूसरी बात क्या है, जो लोकल नाम होते हैं, स्थानीय नाम होते हैं, वो किसी भी वजह से दे दिए जाते हैं, उनका कोई साइंटिफिक रीज़न नहीं होता, कोई लॉजिक नहीं होता, किसी भी वजह से वो नाम दे दिए जाते हैं। जैसे आ, एक नाम है मान लीजिए सिल्वर फिश। अब आपको क्या लगता है ये एक फिश है? नहीं, सिल्वर फिश एक फिश नहीं है। सिल्वर फिश एक्चुअली एक इंसेक्ट है, एक कीट है, ठीक है। ये you know आप बहुत पुरानी, अगर आपके पास कोई पुस्तकें हो ना, कभी आप उनको खोल के देखोगे ना, तो उसमें कई बार छोटा सा एक कीट सा आपको इंसेक्ट सा दिखाई देता है जो बिल्कुल सिल्वर रंग का होता है और फिश जैसा लगता है, ठीक है। फिश जैसा उसकी शेप होती है, वो सिल्वर कलर का होता है, इसलिए उसका नाम सिल्वर फिश है, पर एक्चुअली वो है इंसेक्ट, ठीक है ना। ऐसे ही है जेली फिश, ठीक है। एक प्लांट है जिसका नाम है फॉरगेट मी नॉट, और एक प्लांट है जिसका आपको सबको पता है touch me not, that is छुई मुई का पौधा, उसको टच करते हैं तो वो बंद हो जाता है, ठीक है ना। तो बेसिकली ये जो लोकल नाम है, स्थानीय नाम है, वो किसी वजह से भी दे दिए जाते हैं। ये किसी उस पर्टिकुलर जीव की कोई विशेषता बता भी सकता है, नहीं भी बता सकता, किसी भी वजह से दे दिए जाते हैं, ठीक है ना। तो इसीलिए वैज्ञानिक नाम रखे जाते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो, पूरे वर्ल्ड में वो उसी एक नाम से जाना जाए, ठीक है ना। ग्रेट। तो इसी वजह से साइंटिफिक नॉमेनक्लेचर जो है वो डेवलप हुआ, ठीक है। आगे चलते हैं अब हम। अभी सबसे पहले हम बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के बारे में पढ़ेंगे जो कि लिनियस ने दिया था। कैरोलस लिनियस जो हैं वो थे फाउंडर ऑफ बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर, ठीक है। कैरोलस लिनियस ने बाइनोमियल सिस्टम जो है वो 1751 में दिया था, ठीक है, 1751। और उसके बाद उन्होंने दो बुक्स लिखी, एक है स्पीशीज प्लांटेरम जो कि फर्स्ट मई 1973, सॉरी फर्स्ट मई 1753, ठीक है, फर्स्ट मई 1753 में पब्लिश हुई। और इसके अंदर उन्होंने, आपको नाम से पता चल रहा है, प्लांटेरम मतलब प्लांट्स के, ठीक है, तो पादपों के, पादपों के वैज्ञानिक नाम दिए थे, ठीक है, द्विनाम पद्धति के अनुसार उनके वैज्ञानिक नाम उन्होंने दिए थे, ठीक है। और दूसरी बुक है सिस्टमा नेचुरी, इसका 10th एडिशन था जो कि फर्स्ट अगस्त 1758 में पब्लिश हुआ। इसमें उन्होंने जंतुओं के वैज्ञानिक नाम दिए on the basis of binomial nomenclature, that is द्विनाम पद्धति के अनुसार उन्होंने जंतुओं के वैज्ञानिक नाम दिए थे सिस्टमा नेचुरे में, ठीक है। ये दो बुक्स के नाम आपको याद रखने हैं, species plantarum, Systema Naturae. Plantarum नाम से याद रखो कि इसमें पादपों के नाम दिए थे, ईयर जरूर याद रखो 1753। सिस्टमा नेचुरे ईयर है 1758, इसमें जंतुओं के नाम दिए गए थे, वैज्ञानिक नाम दिए गए थे। ये दोनों ही कैरोलस लिनियस की बुक्स हैं, ठीक है, और ये बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के फाउंडर हैं। समझ में आया सबको? ग्रेट। चलिए, तो इससे रिलेटेड ये एक क्वेश्चन था जो मैंने आपको गलती से पहले दिखा दिया है ना। तो क्वेश्चन है, लिनियस ने अपनी किताब डैश में पौधों की 5900 दैट इज 5900 जातियों और अपनी किताब डैश 1758 में जंतुओं की 4626 जातियों का वर्णन किया है, ठीक है। तो अभी अपन ने देखा था कि पौधों का आप कैसे याद रखोगे, उसके नाम में प्लांट आ रहा है ना, तो ऐसे याद रखोगे, तो यानी स्पीशीज प्लांटेरम, ठीक है। तो लिनियस ने अपनी किताब स्पीशीज प्लांटेरम में पौधों की 5900 जातियों और अपनी किताब सिस्टमा नेचुरी, ठीक है, में जंतुओं की 4626 जातियों का वर्णन किया था। तो आपका आंसर हो गया डी, ठीक है। ओके बच्चों, तो ये आपका क्वेश्चन है और ये इसका आंसर है।
अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे रूल्स ऑफ बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। जब आप द्विनाम पद्धति जो है उसके कुछ रूल्स हैं, ठीक है। आप जब कोई वैज्ञानिक नाम देते हो किसी भी जीव को, आपको कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है, ऐसे नहीं कुछ भी रख दिया, ठीक है ना। तो कुछ नियम है जिनको हमें फॉलो करना पड़ता है और वही रूल्स हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो रूल्स ऑफ बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर क्या है? द्विनाम पद्धति के अनुसार प्रत्येक जाति या स्पीशीज के नाम के दो घटक होते हैं। एक होता है वंशीय नाम, दैट इज जेनेरिक नेम, यानी जीनस का नाम, उसके वंश का नाम, ठीक है। और दूसरा होता है जाति संकेत पद, दैट इज स्पेसिफिक एपिथेट, ठीक है। मतलब क्या है, किसी का भी वैज्ञानिक नाम जो होगा उसमें दो पार्ट्स होंगे, ठीक है। पहला पार्ट, जो पहला नाम, जैसे आपके नाम में भी तो दो होते हैं ना, मेरा नाम है शिप्रा गुप्ता, दो है ना, ठीक है, नेम एंड सरनेम। ऐसे ही याद रखो द्विनाम पद्धति दैट इज बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर में बाय मतलब दो, ठीक है ना, तो दो नेम्स होंगे, किसी भी जीव के दो नेम्स होंगे। जो फर्स्ट नेम होगा वो जीनस को बताता है, ठीक है, उसके वंश को बताता है, और जो दूसरा नाम होता है वो उसका जाति संकेत पद है, ठीक है। दूसरा जो नाम होता है वो है जाति संकेत पद, ठीक है, दैट इज स्पेसिफिक एपिथेट, ठीक है। तो जैसे आलू है, आलू का साइंटिफिक नाम क्या है? सोलैनम ट्यूबरोसम। तो आपको दो नाम दिख रहे हैं इसमें, दो पार्ट्स दिख रहे हैं ना, ठीक है, दो घटक हैं। फर्स्ट वाला है वंशीय नाम और दूसरा वाला है जाति संकेत पद, ठीक है। ऐसे ही हम आम की बात करें तो आम का नाम है मेंजीफेरा इंडिका, ठीक है। मेंजीफेरा हो गया अगेन वंश का नाम, जीनस का नाम, और इंडिका हो गया जाति संकेत पर, दैट इज स्पेसिफिक एपिथेट। समझ में आया आपको? तो द्वि नाम, नाम से ही पता चल रहा है ना, देखो द्वि मतलब दो होंगे इसमें, दो नेम्स होंगे, एक होता है जीनस का नाम, एक होता है स्पेसिफिक एपिथेट, ठीक है, ग्रेट। अब पहला शब्द जो वंश नाम को बताता है वो कैपिटल लेटर से प्रारंभ होता है। अब ये याद रखना है बिकॉज ये इंग्लिश में है नेम्स, तो कैपिटल और स्मॉल का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो जो जीनस का नाम होगा, ठीक है, वो हमेशा कैपिटल लेटर से शुरू होता है, और जो स्पेसिफिक एपिथेट का नाम होता है वो स्मॉल लेटर से शुरू होता है, ठीक है ना। तो पहला शब्द जो वंश नाम को बताता है वो बड़े अक्षर दैट इज कैपिटल लेटर से प्रारंभ होना चाहिए, तथा जाति संकेत पद में छोटा स्मॉल लेटर से शुरुआत होनी चाहिए, ठीक है। जैसे मेंजीफेरा इंडिका अपन ने देखा था तो एम कैपिटल है बिकॉज ये जीनस का नाम है, और जो स्पेसिफिक एपिथेट का नाम है उसकी शुरुआत स्मॉल लेटर से होती है।
तो ये दो रूल समझ में आए। फर्स्ट टू रूल्स क्या हैं? दो घटक होंगे। फर्स्ट वाला जीनस का नाम होगा, दूसरा वाला स्पेसिफिक एपिथेट का नाम है, ठीक है। सेकंड रूल क्या है? जो फर्स्ट नेम होता है, दैट इज जो वंश का नाम है, जीनस का नाम है, वो हमेशा कैपिटल लेटर से शुरू होगा। जो सेकंड नेम है, दैट इज जो स्पेसिफिक एपिथेट का नाम है या जाति संकेत पद का नाम है, वो हमेशा स्मॉल लेटर से शुरू होगा, ठीक है। ग्रेट। इसके अलावा भी रूल्स है, इतना इजी नहीं है, ठीक है ना, नामकरण करना। तो इसमें और रूल्स उन्होंने दिए ताकि उनको भी फॉलो किया जाए। तो थर्ड रूल क्या है? जैविक नाम को अगर आप हाथ से लिखते हैं, ठीक है, या आप अगर उसको टाइप करते हैं, तब दोनों शब्दों को अलग-अलग रेखांकित किया जाना चाहिए, ठीक है। और अगर आप उसको छाप रहे हैं तो उसको इटैलिक्स में लिखा जाता है, ठीक है। रेखांकन करना, अंडरलाइन करना, ये शो करता है कि वो वर्ड्स लैटिन ओरिजिन के हैं, ठीक है। ये जनरली ये जो भी वर्ड्स हम यूज़ करते हैं नाम, वैज्ञानिक नाम देने में, ये लैटिन के वर्ड्स होते हैं। और लैटिन ओरिजिन शो करने के लिए अगर आप इनको लिख रहे हो, जैसे मान लो मैं लिखूं मैंगीफेरा इंडिका, ठीक है, अगर मैं लिख रही हूँ तो मैं इसको इटैलिक्स में तो नहीं लिख सकती ना, इटैलिक्स में हाथ से कैसे लिखूंगी, ठीक है। तो मैं क्या करूंगी, इसको अलग-अलग अंडरलाइन कर दूंगी, ठीक है। तो अगर हम लिख रहे हैं तो हम इनको अंडरलाइन कर सकते हैं अलग-अलग, और अगर इनको प्रिंट किया जाता है तो आपको दिख रहा है ये इटैलिक्स में प्रिंट कर देते हैं, ठीक है। तो ये भी एक रूल है, ओके। नेक्स्ट है, जाति संकेत पद के बाद अर्थात जैविक नाम के अंत में लेखक का नाम लिखते हैं। मतलब बेसिकली जिसने भी उस नाम को दिया है, मान लीजिए, या जिस भी साइंटिस्ट ने उसको डिस्कवर किया या उसको डिस्क्राइब किया है उस पर्टिकुलर जीव को, तो उसका नाम लिख दिया जाता है एंड में। तो जैसे मैंगो है तो आम के नाम के एंड में आपने दिख रहा है लिन, ये जो लिन वर्ड है ये लिनियस के लिए है, कैरोलस लिनियस के लिए, ठीक है। तो कैरोलस लिनियस का जो नाम है, पर पूरा नाम नहीं लिखते हम, उसको शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है ना। ऐसे नहीं पूरा कैरोलस लिनियस लिखेंगे, नहीं, सिर्फ लिन लिख दिया। और ये जो लिन नाम लिखा है हमने, उसको ना तो हम अंडरलाइन करते हैं, ना ही हम उसको इटैलिक्स में लिखते हैं, ठीक है। समझ में आया आपको? तो वैज्ञानिक के नाम को न तो रेखांकित किया जाएगा और न ही इटैलिक्स में छापा जाएगा, ठीक है। वैज्ञानिक के नाम को रोमन अक्षर तथा सरल वर्णमाला अर्थात सामान्य रूप में लिखा जाता है, उसको न तो इटैलिसाइज किया जाता है और न ही उसको रेखांकित किया जाता है, ठीक है। This is the fourth rule.
Sorry fifth rule, yes. And अब हमारे पास आता है सिक्स्थ रूल, दैट इज वैज्ञानिक नामकरण जो है वो सामान्यतः लैटिन भाषा में या लैटिन भाषा से व्युत्पन्न होते हैं या फिर ग्रीक भाषा के होते हैं कुछ कुछ, क्योंकि ये मृत भाषाएं हैं। ये कोई रूल नहीं है, बट ये आपको बता रहा है कि जो ये वैज्ञानिक नाम होते हैं ये जनरली लैटिन भाषा से होते हैं या कभी-कभी ग्रीक भाषा से। और ये दो भाषाएं क्यों यूज करती जाती हैं? क्योंकि ये मृत भाषाएं हैं। मृत भाषाएं मतलब डेड लैंग्वेजेस हैं। मृत भाषा मतलब इस भाषा में अब और ज़्यादा कोई डेवलपमेंट नहीं हो रहा, ना कोई न्यू वर्ड्स इनमें ऐड किए जा रहे हैं और ना ही ये ज़्यादा यूज़ में आती है, ठीक है। तो इसीलिए इनको मृत भाषा कहा जाता है, ठीक है। तो जो लैटिन वर्ड्स इनमें यूज़ किए जाते हैं या वैज्ञानिक नामकरण जो हो वह जनरली लैटिन भाषा में किया जाता है। डन एवरीबॉडी? तो ये जो है कुछ रूल्स हैं जो आपको याद रखने हैं बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के। तो फर्स्ट हमने देखा था कि दो घटक होते हैं, जीनस का नाम, स्पेसिफिक एपिथेट का नाम। जीनस का नाम हमेशा कैपिटल लेटर से, स्पेसिफिक एपिथेट का नाम हमेशा स्मॉल लेटर से शुरू होगा, ठीक है। फिर थर्ड हमने देखा कि अगर आप उसको लिख रहे हो तो आपको उसको अंडरलाइन करना पड़ेगा अलग-अलग, ठीक है, सेपरेटली अंडरलाइन करना पड़ेगा। और अगर आप उसको प्रिंट कर रहे हो तो इटैलिक्स में प्रिंट होगा वो हमेशा, ठीक है। ये क्या दिखाता है कि वो लैटिन वर्ड्स हैं। समझ में आया आपको? नेक्स्ट हमने क्या देखा कि जो भी साइंटिस्ट ने उसकी खोज की है, वो नाम दिया है, उसका नाम हम स्पेसिफिक एपिथेट के बाद लिख देते हैं, पर पूरा नाम नहीं लिखते हैं, शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं। और जो नाम लिखा गया है वैज्ञानिक का, उसको ना तो आप अंडरलाइन करोगे ना ही उसको इटैलिक्स में लिखोगे। बस यही कुछ रूल्स हैं जो आपको याद रखने हैं, ठीक है। Great, so that was about binomial nomenclature. अब ये जब हम नाम देते हैं ना प्लांट्स के, एनिमल्स के, जो वैज्ञानिक नाम हम दे रहे हैं पादपों के या जंतुओं के, तो इस नामकरण से संबंधित जो भी रूल्स होते हैं, है ना, इससे संबंधित जो भी नियम है वो एक पर्टिकुलर कोड में दिए जाते हैं। तो दो कोड्स आपको याद रखने हैं, ICBN और ICZN, ठीक है। ICBN क्या है? International code of botanical nomenclature, ठीक है, international code of botanical nomenclature. और ICZN है international code of zoological nomenclature, ठीक है। तो पादपों की जब आप, अ, बेसिकली नाम दे रहे हो, वैज्ञानिक नाम दे रहे हो, तो उनसे रिलेटेड जो भी नियम है वो आपको international code of botanical nomenclature में मिलेंगे। अगर आप एनिमल्स का वैज्ञानिक नाम रख रहे हो तो उससे रिलेटेड जो भी नियम है आपको international code of zoological nomenclature में मिलेंगे। ये जो है ये आया हुआ क्वेश्चन है कि आईसीबीएन का फुल फॉर्म क्या होता है, तो international code of botanical nomenclature, ठीक है। ये आपको याद रखने हैं, दोनों नाम याद रखने हैं, ठीक है। International code of botanical nomenclature, international code of zoological nomenclature. अब एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगी और वो है टॉटोनिम्स। अब आप बोलेंगे टॉटोनिम्स क्या होते हैं? देखो टॉटोनिम्स या फिर हम इनको बोलते हैं hindi में पुनर्नाम, ठीक है। टॉटोनिम्स जो है वो साइंटिफिक नेम से, कई बार क्या होता है किसी जीव का जो नाम है उसमें जीनस का नाम और जो आपने स्पेसिफिक एपिथेट रखा है मतलब वंश का नाम और जाति संकेत पद, दोनों सेम नेम्स होते हैं। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ, नाजा नाजा, ये किसका साइंटिफिक नेम है आपको पता है? ये साइंटिफिक नेम है इंडियन कोबरा का, ठीक है। तो इसमें आपने क्या देखा, जीनस का नाम और स्पेसिफिक एपिथेट का नाम, दोनों का नाम सेम है, नाजा नाजा, दोनों में सेम वर्ड यूज हमने किया है, ठीक है। तो ऐसे नेम्स को हम बोलते हैं टॉटोनिम्स, पुनर्नाम, ठीक है। एक और एग्जाम्पल है जैसे रेटस रेटस, ये किसका नाम होता है? चूहे का नाम, ठीक है। तो रेटस रेटस अगेन आपने देखा same word, same word use किया हमने दोनों के नामों में, that is जीनस का नाम भी सेम है, स्पेसिफिक एपिथेट में भी हमने सेम ही चीज लिखी है। तो ऐसे नामों को हम बोलते हैं टॉटोनिम्स या फिर पुनर्नाम। एक और चीज आपको याद रखनी है कि ये जो टॉटोनिम्स हैं ये एनिमल्स के नाम में तो हम टॉटोनिम्स लिख रख लेते हैं, ठीक है ना। जब हम किसी जंतु का नाम रख रहे हैं, एनिमल का नाम रख रहे हैं, तो हम टॉटोनिम्स यूज करते हैं, पुनर्नाम यूज करते हैं, मतलब एक जैसे जाति संकेत पद और जीनस का नाम हम रख सकते हैं। पर पादपों के केस में ये अलाउड नहीं है, ठीक है। पादपों के केस में आप जीनस का नाम और स्पेसिफिक एपिथेट का नाम सेम नहीं रख सकते, ठीक है। तो आ, सिर्फ एनिमल्स के केस में आपको ऐसे नाम देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। ये मैंने आपको दो एग्जाम्पल दिए, नाजा नाजा, रैटस रैटस, और इनको हम बोलते हैं टॉटोनिम्स या फिर पुनर्नाम, जिसमें जीनस और स्पेसिफिक एपिथेट का नेम सेम है। ये आपको सिर्फ एनिमल्स में ही देखने को मिलेगा, प्लांट्स के ऐसे नाम नहीं होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। ग्रेट, अब हम कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है ना। चलिए, पौधों को लैटिन नाम दिया गया है क्योंकि यह एक डैश है, ठीक है। तो जो भी हम वैज्ञानिक नाम रखते हैं बेसिकली उनको हम लैटिन में क्यों देते हैं, ये मैंने अभी आपको बताया था, हम लैटिन नाम क्यों रखते हैं बताइए? क्योंकि ये एक सरल भाषा है, मतलब सिंपल भाषा है, या सामान्य भाषा है दैट इज कॉमन भाषा है, या फिर ये एक मृत भाषा है दैट इज डेड लैंग्वेज है। Yes, very good, very good, your answer is क्योंकि ये एक मृत भाषा है, ठीक है, डेड लैंग्वेज है। मैंने आपको बताया था लैटिन एक मृत भाषा है, इसमें अब कुछ और नया डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, ना ही ये ज़्यादा यूज़ की जाती है, इसलिए लैटिन भाषा को, ये जो वर्ड्स हैं वो लैटिन भाषा में रखे जाते हैं नाम। Yes, great. Now we have next question, जैविक नामों के लिए सही विकल्प चुनें। जो हम वैज्ञानिक नाम रखते हैं, साइंटिफिक नेम्स रखते हैं, उसके लिए कौन सा सही ऑप्शन है? यह द्विनामीय है, दैट इज बाइनोमियल है, ठीक है ना। ये वर्णनीय है, दैट इज डिस्क्रिप्टिव है, ठीक है। ये पर्टिकुलर जिस भी जीव के बारे में हम उनका नाम रख रहे हैं उसको डिस्क्राइब करते हैं, डिस्क्रिप्टिव है। ये सर्वमान्य है, दैट इज यूनिवर्सल है, ठीक है, हर जगह माने जाते हैं। बताइए क्या आंसर होगा? द्विनामीय है, वर्णनीय है, सर्वमान्य है। ऑब्वियसली आंसर होगा डी, दैट इज उपरोक्त सभी। बाइनोमियल होते हैं, अभी अपन ने देखा बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर है, ठीक है, सर्वमान्य है, हर जगह यूनिवर्सली इसको माना जाता है, ठीक है, और वर्णनीय है। Great, very good. Now we go to the next question. Next question है, बरगद का वैज्ञानिक नाम इस प्रकार लिखा जाता है, फाइकस बेंगालेंसिस एल डॉट, ठीक है। उपरोक्त के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, सो ऑप्शन ए है अक्षर एल लैटिन भाषा को दर्शाता है। तो ये जो एल लिखा है यहाँ पे, ये बोल रहा है कि ये जो एल जो है वो लैटिन भाषा के लिए लिखा है कि भाई ये लैटिन भाषा में है इसलिए एल लिख दिया हमने, ठीक है। बी ऑप्शन है नाम उल्टा लिखा जाना चाहिए, मतलब बेंगालियंसिस पहले आना चाहिए, फाइकस उसके बाद आना चाहिए। अक्षर एल डॉट वर्गीकरण विज्ञानी लिनियस को दर्शाता है। सी ऑप्शन बोल रहा है कि ये जो एल डॉट यहाँ पे लिखा है वो साइंटिस्ट के नाम के लिए लिखा हुआ है, लिनियस के लिए। डी ऑप्शन बोल रहा है बेंगालेंसिस एक वंश नाम है। बताइए क्या आंसर होगा इसका, कौन सा कथन सही है, सोचिए। यस, देखिए अक्षर एल डॉट लैटिन भाषा को दर्शाता है, नहीं, ठीक है ना, ये इसके लिए नहीं लगता है कि वो लैटिन भाषा है, ठीक है। मैंने आपको बताया था स्पेसिफिक एपिथेट के बाद हम किसका नाम लिखते हैं, जाति, ये जो हमारा है जाति पद, उसके बाद हम किसका नाम लिखते हैं, साइंटिस्ट का नाम हमेशा। तो ये जो एल डॉट जो है वो वर्गीकरण विज्ञानी लिनियस को दर्शाता है, वो लैटिन भाषा को नहीं दर्शाता है। तो आंसर आपका होगा सी। नाम उल्टा लिखा जाना चाहिए, नहीं नहीं, ये तो गलत है। जीनस नाम पहले आएगा, स्पेसिफिक एपिथेट बाद में आएगा, तो नाम तो सही लिखा हुआ है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बेंगालियंसिस एक वंश नाम है, नहीं, बेंगालियंसिस जो है वो तो जाति पद है, ठीक है। वंश का नाम तो है फाइकस। समझ में आया आपको, सबको समझ में आया? हमने क्या देखा था कि जो फर्स्ट नाम होता है वो वंश का नाम होता है, ठीक है, जो सेकंड नाम होता है वो जाति संकेत पद है, दैट इज स्पेसिफिक एपिथेट है, ठीक है ना। और लास्ट में जो एल है वो दिखाता है साइंटिस्ट का नाम, ओके, तो इसलिए आपका आंसर होगा सी। नेक्स्ट, सही लिखे हुए पादप या जंतु नाम को चुने, ठीक है। तो आपको इसमें ये बताना है कि कौन सा नाम सही है, सही तरीके से लिखा हुआ है, बेसिकली सही है नहीं, पर कौन सा नाम सही तरीके से लिखा हुआ है। होमोसेपियंस, पैंथेरा टिग्रिस, पाइसम सटाइवम या मैंगीफेरा इंडिका। अब होमोसेपियंस जो है वो ह्यूमन बीइंग्स के नाम होता है, साइंटिफिक नाम है, हमारा नाम है, है ना। पैंथेरा टिग्रिस टाइगर का नाम हो गया, पाइसम सटाइवम मटर, ठीक है, और मैंगीफेरा इंडिका मैंगो का नाम हो गया। पर कौन सा इनमें से सही तरीके से सारे रूल्स जो हमने पढ़े हैं ना बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के, वो याद करो और कौन सा उसको फॉलो कर रहा है अच्छे से। देखो फर्स्ट ऑप्शन अगर आप देखोगे तो जीनस और स्पीशीज दोनों के जो नाम है वो कैपिटल लेटर से शुरू हो रहे हैं, तो यानी ये तो गलत है, है ना। अपन ने देखा था कि जीनस का नाम कैपिटल से और स्पीशीज का नाम स्मॉल से शुरू होना चाहिए, इसलिए ये रॉन्ग हो गया, ठीक है ना। पैंथेरा टिग्रिस ये हमें सही लग रहा है क्योंकि पी ठीक है कैपिटल लेटर है जीनस का नाम, टिग्रिस जो कि स्पेसिफिक एपिथेट है वो स्मॉल लेटर से शुरू हो रहा है, इटैलिक्स में भी ये लिखा हुआ है, तो बिल्कुल सही।
पाइसम सटाइवम कैपिटल और स्मॉल तो सही है, पर ये इटैलिक्स में नहीं लिखा हुआ, इसलिए ये गलत है। मैंगीफेरा इंडिका लिखा हुआ तो इटैलिक्स में है, पर इसमें दोनों ही कैपिटल लेटर से शुरू हो रहे हैं, इसलिए ये भी गलत हो गया। तो आपका आंसर क्या सही हो गया बेटा? आपका आंसर सही हो गया B, that is Panthera tigris. समझ में आया आप लोगों को? कोई कंफ्यूजन, कुछ भी प्रॉब्लम हो जरूर आप मुझसे पूछिएगा कमेंट सेक्शन में, ठीक है। नेक्स्ट हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और ये एग्जाम में पास्ट ईयर क्वेश्चंस में बेसिकली पास्ट ईयर एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो इसको पढ़िए आप। एक्स और वाई द्विपद द्विपद नाम पद्धति के घटक हैं। यह नामकरण प्रणाली जेड द्वारा प्रस्तावित की गई थी। तो हमने देखा था कि बाइनोमियल सिस्टम, जो बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर है, दैट इज द्वि नाम पद्धति है, उसमें दो नाम होते हैं, ठीक है। तो एक्स किसका नाम होगा? फर्स्ट नाम क्या होता है बताइए? फर्स्ट जो नाम हम लिखते हैं द्वि नाम पद्धति में, वो फर्स्ट नाम किसका होता है? वंश का होता है, होता है ना। सेकेंड नाम किसका होता है? जाति संकेत पद का होता है। पर क्या ये आर एच विटेकर ने दिया था? नहीं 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 नहीं, तो ये तो गलत है ऑप्शन। वापस अब दूसरे में जाते हैं जहाँ पे एक्स वंश नाम हो, वाई जाति संकेत पद हो और जेड क्या हो? कैरोलस लिनियस, क्योंकि कैरोलस लिनियस ने बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर दिया था, इसलिए आपका आंसर हो जाएगा ए। समझ में आया आपको? ठीक है, तो दो घटक होते हैं, एक्स जिसमें वंश का नाम होता है, वाई होता है जाति संकेत पद, और किसने प्रस्तावित किया था? जेड द्वारा। यह नामकरण प्रणाली जेड द्वारा प्रस्तावित की गई थी, तो जेड कौन है? कैरोलस लिनियस। ठीक है, समझ में आया बेटा? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ए। नेक्स्ट, आम का कैरोलस लिनियस द्वारा सर्वप्रथम व्यक्त किया गया सही लिखित वैज्ञानिक नाम का चयन कीजिए। ठीक है, तो कैरोलस लिनियस ने जो आम का वैज्ञानिक नाम दिया उसको सही तरीके से हम कैसे लिखेंगे, बेसिकली वो ये पूछ रहा है आपसे। ठीक है, तो फर्स्ट मैंगीफेरा इंडिका आप ऑप्शन देखो, क्या ये सही है जैसे ए में लिखा हुआ है? अगेन सोचो क्या रूल्स थे, रूल्स याद आ रहे हैं कुछ? यस, तो रूल क्या था कि ये कैपिटल लेटर से शुरू होना चाहिए, ये स्मॉल से, पर ये तो कैपिटल है तो यानी ये रॉन्ग हो गया। ठीक है ना। नेक्स्ट रूल क्या था, ये कैपिटल से, ये स्मॉल से, ये तो ठीक है। इसके बाद साइंटिस्ट का नाम भी आ रहा है, ये भी ठीक है, पर इतना बड़ा नाम थोड़े ना लिखते हैं, शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं, है ना, तो इसलिए ये भी रॉन्ग हो गया। ये कैपिटल से, ये स्मॉल से, इटैलिक्स में है और यहाँ पे साइंटिस्ट का नाम है, तो ये बिल्कुल सही है। इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसमें साइंटिस्ट का नाम नहीं लिखा हुआ, इसलिए ये गलत है। ठीक है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा बेटा? सी।
ये सही तरीके से लिखा हुआ वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। Okay, now let's go further. जैसे मैंने आपको बोला था कि ये क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर्स में आया था, आईसीबीएन का पूरा नाम क्या है, तो अभी मैंने आपको बताया था, सोचो क्या था, सोचो सोचो सोचो। Indian Code of Botanical Nomenclature, Indian Congress of Biological Names, International Code of Botanical Nomenclature या International Congress of Biological Names. Yes, very good, it is International Code of Botanical Nomenclature. ICBN का फुल फॉर्म है International Code of Botanical Nomenclature. तो ये कुछ पास्ट ईयर क्वेश्चंस हैं जो अपन ने डिस्कस किए हैं, तो हमें आने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं, ये जनन से रिलेटेड है, ठीक है। हमने आज जनन भी पढ़ा था तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। तो स्तंभ वन का स्तंभ टू से मिलान करें और नीचे दिए गए कोड से सही विकल्प चुने। तो स्तंभ वन में आपको दिख रहा है प्लेनेरिया, ठीक है। तो अभी मैंने आपको बताया था जब हमने जनन पढ़ा था, प्लेनेरिया के बारे में मैंने आपको स्पेशली बताया था कि उसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस तरीके से होता है, कौन सा मेथड होता है, सोचिए। यस, उसको अगर हम काट दे तो वो पूरा हर एक पार्ट जो है वो नए ऑर्गेनिज्म में डेवलप हो सकता है, नए जीव में डेवलप हो सकता है, और उसको हम बोलते हैं सत्य पुनर्जनन, दैट इज ट्रू रीजनरेशन, ठीक है। तो ए का क्या हो जाएगा फोर, और अगर आप ऑप्शंस में देखो, ठीक है, तो ए का फोर आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है, और किसी भी ऑप्शन में नहीं दिख रहा, तो आपका आंसर होगा बी। ये भी एक तरीका होता है बेटा एग्जाम्स में क्वेश्चन करने का। अगर आपके पास कम टाइम है, ठीक है, और आप करना चाहते हैं क्वेश्चंस को, तो आप ऑप्शंस को देखिए, ठीक है। कई बार ऑप्शन के थ्रू आंसर आ जाता है, ठीक है ना। मान लीजिए आपको इनमें से एक दो का पता है और किसी का आपको कंफ्यूजन भी है, तो अगर आपको एक दो का भी पता है तो आप ऑप्शंस के थ्रू उसका आंसर निकाल सकते हो, ठीक है। तो प्लेनेरिया हो गया ए का फोर, दैट इज सत्य पुनर्जनन। फंजाई जो है, अब हम देखेंगे बी का इसमें टू दे रखा है, तो फंगस, हाँ चलिए ये एसेक्सुअल स्पोर्स द्वारा कर सकता है तो ये सही है। सी का थ्री दे रखा है यानी ईस्ट का मुकुलन, यस बडिंग, बिल्कुल ठीक है। और डी का दे रखा है वन, दैट इज अमीबा का द्विखंडन, ठीक है, बाइनरी फिशन, तो बिल्कुल सही है। यस, तो आपका आंसर हो गया बी। समझ में आया आप सबको? तो आंसर आपका इसका होगा बी। नेक्स्ट हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, निम्न में से कौन सा जीव प्रजनन नहीं करता है? याद है जनन अभी पढ़ा था अपन ने, मैंने कहा था कि कुछ सजीव ऐसे होते हैं जो जनन नहीं कर पाते, इसी वजह से तो हम जनन को सुस्पष्ट अभिलक्षण नहीं मानते हैं, ठीक है ना। तो कौन से ऐसे जीव थे?
खच्चर है, श्रमिक मधुमक्खी है, अनुर्वर मानव युगल है या उपयुक्त सभी? यस, वेरी गुड, इसका आंसर है उपयुक्त सभी। ठीक है ना, खच्चर, श्रमिक मधुमक्खी, अनुर्वर मानव युगल, ये सब ही जनन नहीं कर सकते हैं, तो इसका आपका आंसर होगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई भी सदा जीवित नहीं रहता फिर भी जिंदगी लगातार चलती रहती है, यह कथन निम्न की भूमिका का वर्णन करता है। ठीक है ना, ऑब्वियसली कोई भी सदा जीवित नहीं रहता पर फिर भी निरंतरता है। यस, निरंतरता बनाए रखने के लिए कौन सी प्रोसेस थी, याद आया आपको? ठीक है, तो यह कथन इनमें से किसकी भूमिका का वर्णन करता है? भौगोलिक परिवर्तन, दैट इज जियोग्राफिकल चेंज। ठीक है, संरचना विकास, मॉर्फोजेनेसिस, ठीक है, द्विगुणन दैट इज रेप्लिकेशन, या फिर प्रजनन दैट इज रिप्रोडक्शन। यस, तो मैंने आपको बताया था निरंतरता बनाए रखने के लिए, चलते रहने के लिए, कंटिन्यूटी बनाए रखने के लिए कौन सी प्रोसेस है? प्रजनन। ठीक है, तो इसका आंसर होगा प्रजनन, दैट इज रिप्रोडक्शन। ग्रेट। फिर ये जो क्वेश्चन अब मैं आपको पूछ रही हूँ, ये वाले क्वेश्चन पिछला जो चैप्टर पढ़ा है और अभी जो पढ़ा है, मतलब पिछली क्लास में हमने जो पढ़ा है, चैप्टर तो सेम ही है, पर पिछली क्लास में जो पढ़ा है और अभी जो पढ़ा है उन सबसे रिलेटेड है। ठीक है, इनमें से किस समूह में सजीवों के परिभाषित गुण नहीं है? ठीक है, वृद्धि और प्रजनन, उपापचय और कोशिकीय स्तर का संगठन, उद्दीपन के प्रति प्रतिक्रिया और संचेतना, ये संचेतना होगा, ठीक है, या उपयुक्त सभी। बताइए, अभी अपन ने पढ़ा सुस्पष्ट अभिलक्षण कौन कौन से होते हैं, ये पूछ रहा है कि कौन से नहीं है। <coughs> उपापचय, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज, कोशिकीय स्तर का संगठन, ये हमने देखा था, दोनों ही सुस्पष्ट अभिलक्षण हैं। उद्दीपन के प्रति प्रतिक्रिया और संचेतना, ये भी हमने देखा था कि सुस्पष्ट अभिलक्षण है। पर वृद्धि, क्योंकि वो निर्जीवों में भी पाई जाती है, ये सुस्पष्ट अभिलक्षण नहीं है। और प्रजनन, क्योंकि इसमें सजीवों में कुछ अपवाद हैं जो प्रजनन शो नहीं करते, इसीलिए ये भी सुस्पष्ट अभिलक्षण नहीं है। इसलिए आपका आंसर क्या होगा? वृद्धि और प्रजनन, ये परिभाषित गुण नहीं है। समझ में आया? ग्रेट, आगे चलते हैं। अभिकथन है सभी जीव जनसंख्या वृद्धि के लिए प्रजनन करते हैं। तर्क है प्रजनन सजीवों का एक समग्र विशिष्ट लक्षण है। ठीक है, तो आपको बताना है इसमें क्या आंसर है। सोचो, देखो असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चंस भी आपको करने आने चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अभिकथन है सभी जीव जनसंख्या वृद्धि के लिए प्रजनन करते हैं, क्या ये सही है? देखो अभी हमने देखा सभी जीव प्रजनन नहीं करते हैं, है ना, कुछ एक्सेप्शंस हैं, ठीक है, तो इसलिए ये स्टेटमेंट गलत है।
ठीक है, प्रजनन सजीवों का एक समग्र विशिष्ट लक्षण है, ये स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि अगेन उसके कुछ अपवाद हैं, इसलिए इसमें अभिकथन और तर्क दोनों ही गलत हैं। ठीक है, समझे बेटा? बिकॉज सभी जीव जनसंख्या वृद्धि के लिए प्रजनन करते हैं, ये गलत है बिकॉज इसमें कुछ अपवाद हमें देखने को मिलते हैं जो कि प्रजनन नहीं करते हैं। ओके, तो अभिकथन और तर्क दोनों गलत है इस केस में। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सजीवों का एक परिभाषित लक्षण है? वृद्धि, ध्वनि उत्पन्न करने की क्षमता, प्रजनन, भ्राम्य उद्दीपन के प्रति प्रतिक्रिया। अगेन परिभाषित गुण है, यस वेरी गुड, भ्राम्य बाह्य उद्दीपन के प्रति प्रतिक्रिया, ठीक है, दैट इज कॉन्शियसनेस, चेतना, ठीक है, ये सजीवों का सुस्पष्ट अभिलक्षण है। प्रजनन नहीं होता, वृद्धि नहीं होता और ध्वनि उत्पन्न करने की क्षमता भी नहीं होता। ठीक है, ग्रेट, वेरी गुड। अब हमारे पास एक ये क्वेश्चन है, जैसे जो मैं एंड में आपको देती हूँ, ठीक है ना, इसका आंसर आपको मुझे देना है कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है ना। ज़रूर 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 दिमाग की खिड़कियां खोलो, सोचो क्या आंसर होगा, ठीक है। मैं बार बार आपको ये स्ट्रेस दे रही हूँ इस बात पे बेटा कि क्वेश्चंस करना आपको आना चाहिए, ठीक है। पढ़ो, थियोरी पढ़ो, उसको याद करो, सीखो, समझो और फिर क्वेश्चंस करो, ठीक है। क्योंकि कई बार क्वेश्चंस ऐसे आते हैं जो हमें समझ में नहीं आता फिर कि हमें आंसर क्या लगाना है, इसलिए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन सा कथन जैविक नामकरण दैट इज आईसीबीएन के सर्वमान्य नियमों के विरुद्ध है? ठीक है, ए है जैविक नाम को जब हाथ से लिखते हैं तब दोनों शब्दों को अलग-अलग रेखांकित करते हैं। प्रत्येक जाति का वंश संकेत पद और जाति संकेत पद होना चाहिए। जैविक नाम या तो लैटिन भाषा से व्युत्पन्न होता है या इनका लैटिनीकरण होता है। वंश और जाति संकेत पद की शुरुआत छोटे अक्षर से होती है जब उन्हें लिखा जाता है। ठीक है, आपको इनको पढ़ना है अच्छे से और सोचना है कि कौन सा नियमों के विरुद्ध है। जरूर आंसर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, जरूर जरूर पार्टिसिपेट कीजिए, ये आपको हेल्प करेगा। ठीक है, तो अभी अपन लास्ट में एक बार वापस से देख लेते हैं कि आज हमने क्या पढ़ा था। ठीक है, तो आज हमने बेसिकली एक तो पढ़ा टेक्सोनॉमी के बारे में, ठीक है, वर्गीकी दैट इज टेक्सोनॉमी के बारे में, जिसमें मैंने आपको बताया कि टेक्सोनॉमी बेसिकली वो सारे प्रिंसिपल्स, रूल्स, रेगुलेशंस, नियम, प्रोसेस जो भी हम यूज़ करते हैं किसी भी जीव को वर्गीकृत करने के लिए, वो टेक्सोनॉमी के अंदर आता है। टेक्सोनॉमी में हमने देखा था कि कुछ स्टेप्स होते हैं, जैसे कि वो स्टेप्स क्या हैं? विशेषीकरण, कैरेक्टराइजेशन जिसको हम बोलेंगे, फिर हमने देखा था पहचानना, आइडेंटिफिकेशन, पहचान करना, फिर उसका नामकरण दैट इज नॉमेनक्लेचर करना, ठीक है, और फिर वर्गीकरण, ठीक है। फिर हमने एक और टर्म देखी थी जिसको हमने बोला था सिस्टमैटिक्स। ये भी बिल्कुल टेक्सोनॉमी के जैसे ही है, पर इसमें बस एक चीज हमको याद रखनी है कि इसमें उद्विकासीय संबंधों का ध्यान रखते हैं, जीवों के उद्विकासीय संबंध का ध्यान रखते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद हमने पढ़ा बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर जो कैरोलस लिनियस ने दिया है। तो इसके कुछ रूल्स हमने देखे थे कि इसमें दो नाम होते हैं। किसी भी जीव को जब वैज्ञानिक नाम दिया जाता है उसके दो पार्ट्स होते हैं बेसिकली। जो फर्स्ट पार्ट होता है वो तो होता है वंश का नाम। मैं आपको एक एग्जाम्पल से बताती हूँ, ठीक है। जैसे अभी अपन ने मैंगो का एक वाले का एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो मैंगो के जो साइंटिफिक नाम है वो है मैंगीफेरा इंडिका। तो किसी भी जीव का जब हम साइंटिफिक नाम रखेंगे तो उसके दो पार्ट्स होंगे। फर्स्ट पार्ट जो है वो उसके वंश का नाम बताता है, दूसरा जो है वो उसके जाति संकेत पद दैट इज स्पेसिफिक एपिथेट का नाम है, ठीक है, ओके। फिर हमने देखा था कि जो वंश का नाम है हमेशा कैपिटल लेटर से शुरू होगा, जाति संकेत पद जो नाम है वो हमेशा स्मॉल लेटर से शुरू होगा। फिर हमने देखा कि जो जाति संकेत पद है उसके बाद हम उस साइंटिस्ट का नाम जिसने उसको डिस्कवर किया है या उसके बारे में बताया या ये साइंटिफिक नाम जिसने रखा है, ठीक है, उसका नाम रखते लिखते हैं, पर वो नाम जो है वो हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं और उसको ना तो हम इटैलिक्स में लिखते हैं, ना तो हम उसको इटैलिसाइज करते हैं, ना ही हम उसको अंडरलाइन करते हैं। पर इन नामों को हमें अंडरलाइन करना होगा सेपरेटली अगर हम लिखते हैं तो। अगर इनको प्रिंट किया जाता है तो इनको इटैलिक्स में प्रिंट किया जाता है हमेशा, ठीक है। तो ये सारे कुछ रूल्स हमने बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के देखे थे। हमने देखा था ये सब लैटिन भाषा में होते हैं जनरली बिकॉज वो एक मृत भाषा है। उसके बाद मैंने आपको बताया था आईसीबीएन और आईसीजेडएन के बारे में, international code of botanical nomenclature, international code of zoological nomenclature. और फिर लास्ट में आपको याद रखना है टॉटोनिम्स के बारे में। टॉटोनिम्स क्या होते हैं? जब किसी जीव का जो साइंटिफिक नाम है उसका जो वंश का नाम है और जो जाति संकेत पद है।
ठीक है, दोनों ही सेम है, तब उसको हम टोटोनिम्स या फिर पुनर्नाम बोलते हैं। ठीक है, ये सिर्फ एनिमल्स में देखने को मिलेंगे ऐसे नाम, प्लांट्स में ये नहीं देखने को मिलते हैं। ठीक है, ओके एवरीवन, तो यहाँ तक आज हमने पढ़ा है एंड आई होप आपको आज की क्लास समझ में आई होगी। यस, ज़रूर जाइए इसको वापस से रिवाइज कीजिए, जो भी आज हमने पढ़ा है वापस से रिवाइज कीजिए ताकि आपके दिमाग में ये बैठ जाए। ठीक है, क्वेश्चंस करिए, क्वेश्चन सॉल्व करिए और जो मैंने क्वेश्चन पूछा है उसका आंसर ज़रूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। ठीक है, तो thank you for watching this class and bye bye, thank you, take care और पढ़ते रहिए, खुश रहिए, मेहनत करते रहिए। Bye bye.